हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग? सो आप सबका Legendary Physics by Nawaz के इस धमाकेदार प्लेटफॉर्म पे स्वागत है गाइस। सो आज हम लोग एपिसोड नंबर 3 लेके आ गए liquid drop model के ऊपर। ऑब्वियसली BScphysics के पॉइंट ऑफ व्यू से ये liquid drop model का नेक्स्ट वीडियो है। इससे पहले हम लोग एक और वीडियो जिसमें सिर्फ liquid drop model का जो थ्योरी था उसको डिस्कस कर चुके थे। इस वीडियो के अंदर, इस एपिसोड के अंदर कंटेंट क्या होगा? सेमी empirical formula. एकदम खूबसूरत तरीके से दिल में उतार देंगे आपका सेमी empirical formula, ठीक है। एक एक चीज, एक एक लाइन, हर एक पॉइंट एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और इसको, अ, बुक्स में वॉन विसेकर फॉर्मूला भी लिखा होता है, है ना। अच्छा, एक वॉन विसेकर कहते हैं हम, या फिर आप ये क्या बोलते हैं। अच्छा, एक चीज आप समझिए कि अगर आपको इसका हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप Legendary Physics में जाकर के इसका हैंड रिटन नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। भाई Telegram channel, Telegram channel Legendary Physics Nawaz में जाके इसका हैंड रिटन नोट आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी आप मेरे, मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, बहुत मजा आएगा गाइस आपको वीडियो। ये वीडियो देख के आपको एकदम सेमी empirical formula दिल में उतर जाएगा। जो किताब में सिर्फ ऐसा ही लिख दिया है फॉर्मूला, उसको नहीं, बहुत अच्छे से समझाएँगे उसको, एक एक चीज समझाएँगे अच्छे से। अच्छा ठीक है। और, अ, एक और चीज़ है कि, अ, आपको वीडियो को पार कर करके नहीं देखना है, नॉर्मल पे देखना है वीडियो को। नॉर्मल पे नहीं देखिएगा तो मज़ा नहीं आएगा, फील नहीं आएगा। भाई समझ तो लीजिएगा, रट के एग्जाम में भी लिख लीजिएगा, ठीक है। बहुत लोग ऐसा होगा जिन लोगों को सिर्फ एग्जाम देना होगा, बाकी कोई फील वील से कोई मतलब नहीं है। तो हम उन लोगों को भी बोलना चाहेंगे भाई कुछ कर रहा है तो फील लेके कर, ठीक है। जो हम समझा रहे हैं उसको एक बार देख, इंटरेस्ट आएगा फिजिक्स में। यहीं से आपका फिजिक्स में इंटरेस्ट बनेगा कि ऐसा ही फॉर्मूला सिर्फ नहीं लिख दिया गया है, उसके पीछे लॉजिक मीनिंग सब है, सिर्फ थ्योरी नहीं है ये वाला जो भी हम बताने वाले, इसमें हर एक पॉइंट का मतलब भी है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं, ज्यादा ज्ञान नहीं देते हैं। रात का बज रहा है 11 और हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं सेमी empirical formula, ठीक है। तो हेडिंग डालेंगे semi, semi empirical, semi empirical, semi empirical, semi empirical formula, semi empirical formula. तो सेमी empirical formula को पहले हम आपको 10 मिनट में, 10 मिनट में, 5 मिनट में इसको पहले बता देते हैं कि इसके अंदर करने का क्या वाले हैं हम लोग। कोशिश करेंगे हम टाइम, टाइम मेंशन करने का। इसमें कुछ बेसिक एनर्जी टर्म्स होता है, ठीक है। बेसिक एनर्जी टर्म्स कुछ होता है, उन बेसिक एनर्जी टर्म्स को समझते हुए आप लोग को हाँ, आगे बढ़ना है इसके अंदर, ठीक है। इसको आप विसेकर फॉर्मूला भी लिख सकते हैं क्योंकि ये जो साइंटिस्ट है उसका नाम था विसेकर, है ना। स्पेलिंग के लिए माफ कर दीजिएगा गाइड, विसेकर फॉर्मूला, ठीक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। स्पेलिंग जो होगा गलती उसके लिए आप माफ कर दीजिएगा। ये विसेकर का स्पेलिंग शायद हमको क्यों लग रहा है कि ये जो लिखा हुआ है ये स्पेलिंग थोड़ा सा गड़बड़ है, ठीक है, उसके लिए स्पेलिंग के लिए माफ कर दीजिएगा गाइस। हम्म, तो इसके अंदर हम लोग पहले <clears throat> <clears throat> डिस्कस करेंगे एकदम अच्छे से पहले कि ये किस बारे में। देखिए सीन ऐसा है कि आप पहले ही बाइंडिंग एनर्जी का एक फॉर्मूला पढ़ चुके हैं। बाइंडिंग एनर्जी क्या होता है वो जानना है तो उसके लिए अब आपको पहले जाना पड़ेगा, पहले वाला वीडियो में जाना पड़ेगा और उसमें जाकर के देखना पड़ेगा। पहले वाला वीडियो मतलब, पहले वाला वीडियो मतलब जो न्यूक्लियाई वाला पार्ट है उसमें आपको जाकर के देखना पड़ेगा कि बाइंडिंग एनर्जी और ये सब क्या होता है। बाइंडिंग एनर्जी और ये सब आपको क्लियर नहीं है तो समझ तो जाइएगा, उतना फील अभी binding energy, binding energy simple है यार। न्यूक्लियॉन्स को एक न्यूक्लियस के अंदर बाइंड करने में, जोड़ने में जो एनर्जी खर्च खर्च होता है उसको बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। न्यूक्लियॉन्स को न्यूक्लियस में जोड़ कर रखने के लिए जो एनर्जी खर्च होता है उसको बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। मतलब तो यही है सिंपल बाइंडिंग एनर्जी का। बाकी आपको वो देखना चाहिए क्योंकि ये पूरा टॉपिक उसी से रिलेटेड है। आप चाहें तो जाकर के देख सकते हैं, एक वन शॉट वीडियो हम डाले हैं न्यूक्लियाई के ऊपर, जो आपका पहला वाला पार्ट है ना जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूक्लियस का वन शॉट डाले हैं, वहां से आप देख सकते हैं। बाकी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं उसी बारे में है ये। देखिए आपको पता है कि जो बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला है, ट्वेल्थ क्लास में भी आप फॉर्मूला देखें, अगर हम लोग सिर्फ बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला का बात करें तो उसको हम लोग लिखते हैं ऐसे। अगर हम लोग एक काम करते हैं, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का फॉर्मूला लिख लेते हैं, N B is equals to binding energy by A, ऐसे होता है। अगर आप सिर्फ यहां से बाइंडिंग एनर्जी निकालिएगा तो बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला आएगा mass number into binding energy per nucleon. इसका मतलब होता है binding energy per nucleon. Per nucleon का मतलब है कि एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन जब जुड़ रहा है तो उसको जुड़ने में कितना एनर्जी खर्च हुआ। न्यूक्लियॉन क्या होता है? न्यूक्लियॉन हम लोग प्रोटॉन को बोलते हैं या फिर न्यूट्रॉन को बोलते हैं। प्रोटॉन या किसी एक न्यूट्रॉन को नाम हम लोग न्यूक्लियॉन देते हैं। ये सब बेसिक पता होना चाहिए। तो ये जो बाइंडिंग एनर्जी है ये तो हम लोग पहले निकाले थे, बहुत पहले निकाले थे, मतलब कि आज़ादी के बाद, ये तो आज़ादी के बाद आया था। अब हम लोगों को क्या है कि इस फॉर्मूला को जो ऐसे सिंपल लिखा हुआ है इसको थोड़ा एक्सपेरिमेंटली और थोड़ा डिटेल में जाकर के जो आप सेमी इंपेरिकल किसके अंदर आप पढ़ रहे हैं, liquid drop model. Liquid drop model का जो थ्योरी है जो कि क्या दावा करता है, liquid drop model क्या दावा करता है, liquid drop model, liquid model भी चलिए लिख लीजिए। लिक्विड मॉडल क्या दावा करता है कि जो न्यूक्लियस होता है वो पानी का बूंद के जैसा होता है, वाटर के ड्रॉप के जैसा होता है। तो वो दावा के बेसिस पे हम लोग यहां पर बाइंडिंग एनर्जी, मतलब जो वो लिक्विड का, जो पानी का जो बूंद है जिसको हम लोग न्यूक्लियस से कंपेयर किए, तो न्यूक्लियस पानी का बूंद के जैसा उसके अंदर एनर्जी कैसे होगा, इस बारे में हम लोग निकाल, मतलब बाइंडिंग एनर्जी को बेसिकली जो हम लोग का liquid drop model का थ्योरी है उसके बेसिस पे निकालने वाले हैं। फिर से फिर से फिर से क्या बोले हम, बाइंडिंग एनर्जी का जो अभी हम लोग एक नया फॉर्मूला निकालने वाले हैं जो कि liquid drop model के बेसिस पे होगा। बाइंडिंग एनर्जी का एक नया फॉर्मूला निकलेगा जो कि liquid drop model के बेसिस पे होगा। हम्म, समझ गए सर। तो ये फॉर्मूला तो थोड़ा लंबा चौड़ा होगा क्योंकि इसमें बहुत सारा वेरियस टर्म्स आएगा जिसको कलेक्टिवली साथ में जोड़ करके हम लोग को निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो इसमें इसमें बहुत सारा टर्म आएगा। तो यहां पर देखिए पहले कि फॉर्मूला क्या है, पहले हम उसको बता देते हैं। पहले यहां पर इस, इसके बारे में एक लाइन लिख देते हैं कि सेमी empirical formula जो है, जो कि liquid drop model के लिए है, वो कहता क्या है। कहता यही है कि it is <clears throat> a formula which connects, connect मतलब जोड़ता है, जितना भी थ्योरी है liquid drop model का उसको जोड़ करके ये एक बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला देता है हम लोग को। It is a formula which connects the theory. अब ये जो हम फॉर्मूला ऊपर में लिखे ये वाला नहीं भाई, ये तो प्रीवियसली है, ये तो पहले हम लोग जान चुके थे, ये तो प्रीवियस फॉर्मूला है, नया फॉर्मूला हम लोग को निकालना है, नया फॉर्मूला के बारे में बात करेंगे। ये तो ऐसा ही पुराना वाला ट्वेल्थ वाला ये तो। It is a formula which connects the theory of liquid drop, liquid drop का जो थ्योरी है उसको कनेक्ट करता है and gives an expression, gives an expression, expression which is, which is, which, mm, proves, which proves the experimental, which proves the experimental graph of binding energy curve, experimental graph of binding energy curve. मतलब क्या है भाई बताते देखिए, एक ऐसा फॉर्मूला निकालेंगे जो कि, अ, अ, which connects the theory of liquid drop, मतलब liquid drop model के बेसिस पे, liquid drop model का थ्योरी के बेसिस पे निकालेंगे एंड गिव्स एन एक्सप्रेशन, एक एक्सप्रेशन आएगा which proves the, expression मतलब एक फॉर्मूला निकलेगा इसका, which proves the experimental graph of binding energy curve. Binding energy curve का एक ग्राफ होता है जो कि एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट से सोच करके, वो सब सोच करके निकाला जाता है। तो वो जो बाइंडिंग एनर्जी का ग्राफ आता है, जो बाइंडिंग एनर्जी का ग्राफ आता है वो एक्सपेरिमेंटली आया है, लेकिन अभी liquid drop model से जो हम लोग फॉर्मूला निकालेंगे बाइंडिंग एनर्जी का, ये तो एक्स-, ये तो एक्सपेरिमेंटल फॉर्मूला है, लेकिन liquid drop model से जो फॉर्मूला मिलेगा, अगर वो भी फॉर्मूला से सेम वही ग्राफ बनता है जो कि एक्सपेरिमेंटली निकला है, तो दोनों मैच कर जाएगा, तो liquid drop model का ये सबूत हो जाएगा कि सही में जो न्यूक्लियस होगा वो पानी के बूंद के जैसा होगा। मतलब हम लोग बाइंडिंग एनर्जी का एक फॉर्मूला निकालेंगे, अपने से एक लंबा फॉर्मूला लिखेंगे हम, लंबा चौड़ा ढेर सारा जो liquid drop model का जो थ्योरी है उन उस थ्योरी को लेकर के एक फॉर्मूला निकालेंगे एकदम एग्जैक्टली, ठीक है। और, और वो उस फॉर्मूला के बेसिस पे एक ग्राफ बनाएँगे, और वो जो ग्राफ है, जो बाइंडिंग एनर्जी का पहले से ग्राफ अवेलेबल है, एक्सपेरिमेंटल है जो कि ग्राफ, उससे मैच कर जाएगा तो liquid drop model भी प्रूफ हो जाएगा। थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा क्या करने वाले हम लोग, ठीक है। तो हम फॉर्मूला के बारे में बात करते हैं, ज्यादा बात कर, ज्यादा बात छोड़ करके। Binding energy is equals to, ये बाइंडिंग एनर्जी का मतलब क्या है, वो एनर्जी जो पूरा न्यूक्लियस, पूरा न्यूक्लियस में जितना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है उन सबको जोड़ के रखने के लिए लगता है, उसको बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। और इसका फॉर्मूला क्या निकल के आएगा, यहाँ पर हम लिखते हैं। पहले यहाँ पर कुछ टर्म्स होगा, एक टर्म होगा ईवी, सबका मतलब बताएँगे प्लस, अभी जो आने वाला है इसके अंदर, माइनस ई सी, ठीक है, उसके बाद फिर प्लस माइनस ई एस, और भी कुछ कुछ टर्म क्या है मतलब सब बताएँगे भाई डिटेल में। यहाँ सर माइनस क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल में क्या होता है ना कि ये सारा जो टर्म्स है वेरियस टर्म्स, वो बाइंडिंग एनर्जी, मतलब बाइंडिंग एनर्जी पे हम लोग अंदाजा लगाएँ कि बाइंडिंग एनर्जी का वैल्यू एग्जैक्टली कैसे हम लोग सोच पाए on the basis of liquid drop model. तो कुछ हम लोग बेसिक टर्म्स लिए, उसके बेसिस पे सोचने लगे कि अच्छा ऐसा ऐसा होता होगा न्यूक्लियस के अंदर, उस बेसिस पे हम लोग एनर्जी, बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला निकाले। थोड़ा आइडिया लग रहा होगा, अभी समझाएँगे भाई, पूरा फील दिला देंगे एकदम, हर एक टर्म का फील दिलाएँगे, ठीक है। उसके बाद एक और टर्म होता है ई एस, फिर एक और टर्म होता है ई ए, ठीक है? और आखिर में फिर हम लोग को एक टर्म पढ़ना है जिसको हम लोग बोलेंगे डेल। तो और यहाँ पर लगाएँगे प्लस माइनस। अब यहाँ प्लस माइनस क्यों लगता है? क्योंकि ये टर्म कभी कभी सपोर्ट करता है कभी कभी अपोज करता है बाइंडिंग एनर्जी को। तो ये जो टर्म है ईवी, इसको हम लोग बोलते हैं बाइंडिंग, ये वॉल्यूम एनर्जी टर्म। दिख रहा है कि नहीं वीडियो में? सब बढ़िया, बहुत बढ़िया दिख रहा है, एकदम मजेदार। तो यहाँ पर ये वाला जो टर्म है पहला वाला, इसको क्या बोलते हैं? Volume energy term, volume energy term. और ये वाला जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं <clears throat> ये जो ईसी है इसको हम लोग बोलेंगे कूलम, कूलम्बिक एनर्जी टर्म। सबको भाई डिटेल में डिस्कस करेंगे, टेंशन लेने वाला कोई बात नहीं है। ये ईएस को हम लोग बोलेंगे सरफेस एनर्जी टर्म। हर एक टर्म को अच्छे से डिस्कस करना है, कैसे आया ये माइनस क्यों लग रहा है यहाँ पर, ये बीच में तो प्लस इसलिए बताएँ क्योंकि सारा का एडिशन ही करना है, लेकिन ये माइनस यहाँ पर आकर के और सब्सट्रैक्ट कर देगा। ये लोग खुद अपने साथ एक माइनस साइन लेके आता है। क्यों माइनस आता है? अच्छा, इस भाई ये जो लास्ट वाला जो टर्म है इसको बोलते हैं पेयरिंग एनर्जी टर्म। ये जो ये वाला जो है ना ये, इसको बोलते हैं हम लोग आसिमेट्री, आ आसिमेट्री एनर्जी टर्म है ना, asymmetry energy term, asymmetry energy term, जो बोलना है बोल ले भाई, अंग्रेजी में क्या रखा है, है ना, आसिमेट्री एनर्जी टर्म। तो ये वेरियस टर्म्स को जोड़ करके हम लोग जाएँगे बाइंडिंग एनर्जी की तरफ। ये डेल जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं pairing energy term, pairing energy term, pairing energy term, ठीक है। वीडियो का जो तो जो थोड़ा सा स्पीड था वो थोड़ा कम हुआ था। हम कोशिश कर रहे हैं कि जो वीडियो का स्पीड है उसको मैनेज कर सके, मतलब कम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आ पाए, कम नहीं होना चाहिए वीडियो का जो फ्रीक्वेंसी है, बहुत कम हो गया वीडियो का, हम इस बात को एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन हम पूरा कोशिश कर रहे हैं कि वीडियो का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा से ज़्यादा हो पाए, ठीक है। बहुत सारा प्रॉब्लम्स होता है गाइस, सारा प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के बाद फाइनली हम पूरा कोशिश करते हैं कि वीडियो आप लोग के लिए लेके आए। हम पूरा कोशिश करेंगे कि वीडियो लगातार सिक्वेंशियली लेके आए, ठीक है। लेकिन जब तक अच्छा कॉन्टेंट, कॉन्टेंट तो है, बट क्या है कि उसको एक्सप्रेस करने के लिए टाइम चाहिए हमको थोड़ा, ठीक है। अभी जैसे रात का बज रहा है ग्यारह पंद्रह, ये सब बात छोड़ते हैं, वापस आते हैं टॉपिक पे। तो यहाँ पर ये जो बाइंडिंग एनर्जी है इसमें बहुत सारा टर्म आता है, volume energy term, Coulombic energy term, और ये सारा टर्म्स जोड़ करके आता है। अब यहाँ पर प्लस माइनस क्यों लगा है? क्योंकि कभी कभी ये पेयरिंग एनर्जी टर्म जो है वो बाइंडिंग एनर्जी को बढ़ाने में हेल्प करता है, कभी कभी घटाने में हेल्प करता है, तो माइनस कर देते हैं। अलग अलग सिचुएशन होता है, कभी कभी ये जीरो भी हो जाता है, तो इस बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो वॉल्यूम एनर्जी टर्म है, देख भाई एक चीज ध्यान से देखना, ये जो वॉल्यूम एनर्जी टर्म है ना, यही असल में बाइंडिंग एनर्जी को डिसाइड करता है। कैसे डिसाइड करता है? क्योंकि यही एक लौता चीज़ है जो कि ऐड हो रहा है, बाकी सब तो इसमें सब्सट्रैक्ट ही हो रहा है। ये भी माइनरली सब्सट्रैक्ट ही हो रहा है बोल सकते हैं, इसका उतना इफेक्ट नहीं होता है, बट इसका भी होता है, ठीक। पेयरिंग एनर्जी टर्म। अच्छा, ये कूलम्बिक मतलब कहीं कूलम्स लॉ से कुछ रिलेट करके होगा, हाँ उसी टाइप का कुछ है। सरफेस एनर्जी मतलब न्यूक्लियस का सरफेस एरिया से रिलेट करके होगा। वॉल्यूम मतलब पूरा वॉल्यूम जो है न्यूक्लियस का, उसमें कितना न्यूक्लियॉन प्रोटॉन है उससे रिलेट करके ये वाला टर्म है। और ऑब्वियसली वॉल्यूम वाला चीज तो सब्सट्रैक्ट नहीं होगा, क्योंकि वॉल्यूम जितना ज्यादा होगा न्यूक्लियस का, सुन भाई ध्यान से सुन, वॉल्यूम जितना ज्यादा होगा न्यूक्लियस का, उसमें जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होगा उसमें उतना ज्यादा उसको एनर्जी देना पड़ेगा बाइंडिंग एनर्जी जोड़ रखने के लिए, इसलिए ये टर्म तो कभी भी माइनस होने वाला नहीं है, वॉल्यूम एनर्जी टर्म, ठीक है। फिर तेरा जो ईएस है that is surface energy term, ये क्यों माइनस हुआ, कैसे माइनस हुआ बताएँगे। सरफेस एरिया से कुछ रिलेटेड है, ये न्यूक्लियस का surface area, ES asymmetric energy term, बाकी सब क्लियर है, पेयरिंग एनर्जी बताएँगे हम, ठीक है।
तो ये सारा टर्म्स को हम लोग मिला करके एक जनरल फॉर्मूला निकालेंगे और उस फॉर्मूला के बेसिस पे ये डिसाइड करेंगे, मतलब उस फॉर्मूला के बेसिस पे जो बाइंडिंग एनर्जी का एक ग्राफ बनेगा, हम बना के नहीं दिखाएँगे ग्राफ, ग्राफ जो होगा वो एक्सपेरिमेंटल वाला ग्राफ, एक्सपेरिमेंटल वाला ग्राफ पता है कि नहीं, ये वाला ग्राफ भाई ये बताया हुआ है प्रीवियस वीडियो में, ऐसा एक ग्राफ बताया, उई उई उई, फिर ये ऐसे ऊपर जाता है, फिर ये ऐसे सीधा चला जाता है, मतलब इतना नीचे नहीं गिरता है लेकिन हाँ ऐसे जाता है, ठीक है। इसको एक्सपेरिमेंटल वाला ग्राफ होता है बाइंडिंग एनर्जी का। खैर तो हम लोग अभी क्या करेंगे, एक एक करके हर एक टर्म को डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये आप लोग लिख लिए होंगे। तो आइए एक एक टर्म को एकदम डिटेल में डिस्कस करते हैं, ठीक है। हम, अ, एक काम करते हैं, इसको मिटा लेते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर हम आगे डिस्कस करते हैं जल्दी से। मेरे बिना तू, तेरे बिना मैं, जल्दी जल्दी मिटा रहे गाइस हम, ठीक है। वॉल्यूम एनर्जी टर्म से स्टार्ट करेंगे। तो आपको हेडिंग वही लिखना है, volume energy term, volume energy term, volume energy term. Volume energy term जो है वो बेसिकली ये डिस्क्राइब करता है कि जो न्यूक्लियस है उसका वॉल्यूम जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा न्यूक्लियस में प्यार मोहब्बत होगा इधर उधर। सर क्या बात कर रहे हैं, हम्म, अभी समझा रहे जल्दी से हम, ठीक है। देख भाई, पहला जो हम लोग का टर्म है, फर्स्ट टर्म लिखना है ना, वॉल्यूम एनर्जी टर्म, है ना। पहला टर्म कौन सा है, वॉल्यूम, ऊपर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, वॉल्यूम एनर्जी टर्म। सर नहीं दिख रहा है, सर नहीं दिख रहा है, अच्छा देखे जरा हम, हम्म, थोड़ा सा कट गया है, कोई बात नहीं, दिख जाएगा इतना में, बहुत बढ़िया। Volume energy term, volume energy term क्या बोलता है, यहाँ देखना भाई, पहले इसका फील ले लेते हैं, आइए फील करते हैं पहले इसको। <clears throat> सर स्टार्टिंग से ही फील, हम्म, यहाँ पर जैसे मान ले भाई एक न्यूक्लियस है और ये एक न्यूक्लियस का न्यूक्लियॉन है, ठीक है। न्यूक्लियॉन मतलब क्या होता है, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन दोनों में से किसी को भी मान सकता है। अब ये जो न्यूक्लियॉन होगा वो एक न्यूक्लियॉन से अट्रैक्टेड होगा, बहुत बढ़िया। अच्छा, इसका और इंटरेक्शन इधर भी तो होगा, हम्म, इसका और इंटरेक्शन इधर भी तो होगा, हम्म, इसका इंटरेक्शन इधर भी होगा, हम्म, इसका इंटरेक्शन इधर भी होगा, हम्म, सर कितना इंटरेक्शन होगा, बहुत सारा होगा। यहाँ पर भी होगा इंटरेक्शन, इधर भी होगा, एक दो तीन चार, सारे बच्चे बीमार, एक दो तीन चार। अच्छा और ले लेते हैं हम लोग कुछ, बहुत मन नहीं भरा, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ग्यारह एंड बारह, बारह इंटरेक्शन हम मान के चल रहे हैं, ठीक है। जनरली अब देख भाई इंटरेक्शन ऐसे पूरा इसके जैसा है, मतलब एक स्फेयर के टाइप है, तेरे को दिख रहा होगा ये टू डी फिगर, बट ये स्फेयर के जैसा है पूरा, ठीक है। अब समझना भाई, ये एक न्यूक्लियॉन, एक न्यूक्लियॉन या तो ये प्रोटॉन होगा या तो न्यूट्रॉन होगा, इतने सारे लोगों से इंटरेक्ट कर रहा है, ठीक। और ये जो है ये भी एक प्रोटॉन होगा या न्यूट्रॉन होगा, ये जो है ये किससे इंटरेक्ट कर रहा होगा, ये एक और से इंटरेक्ट कर रहा होगा, इधर भी इंटरेक्ट कर रहा होगा, इधर भी इंटरेक्ट कर रहा होगा। इसका पेयरिंग कितना लोग से बनेगा, इसका पेयरिंग भी कम से कम बारह लोग से मिलेगा, बहुत सारे लोग से इसका भी पेयरिंग मिलेगा। बहुत बढ़िया। अच्छा आगे बढ़, अब ये वाला जो है ये भी बहुत लोग से इंटरेक्ट कर रहा होगा। हाँ सर सही बोले सर, ये भी बहुत लोग से इंटरेक्ट कर रहा होगा। फिर ये वाला जो है ये भी बहुत लोग से इंटरेक्ट कर रहा होगा। ओ my God. तो अब ये जो इंटरेक्शन है ये कहीं ना कहीं जाके खत्म होगा। सर कहाँ खत्म होगा? जहां पर न्यूक्लियस का दायरा खत्म होगा। मतलब जो न्यूक्लियस होता है वो एटम के अंदर होता है और न्यूक्लियस का एक स्फेरिकल शेप होता है, पता होगा तेरे को। तो स्फेरिकल शेप जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा यहां पर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में इंटरेक्शन होगा। अगर छोटा स्फेरिकल शेप होगा, छोटा वॉल्यूम होगा न्यूक्लियस का, तो कम इंटरेक्शन होगा। अच्छा, मतलब ये जो वॉल्यूम एनर्जी टर्म है वो कहीं ना कहीं किस पे डिपेंड कर रहा है? न्यूक्लियस का साइज पे। सही बात है। अच्छा एक बात तेरे को और पता होगा कि अगर किसी न्यूक्लियस का मास नंबर ज्यादा है, मास नंबर ज्यादा, ए का मतलब क्या होता है? मास नंबर, तो वो कैसा न्यूक्लियस होगा? सर हेवी न्यूक्लियाई होगा। बहुत बढ़िया। और हेवी न्यूक्लियाई जो होता है उसमें बहुत सारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, तो उसको जोड़ने के लिए बहुत सारा क्या चाहिए होता है? सारा बाइंडिंग एनर्जी चाहिए होता है। हम्म, तो बाइंडिंग एनर्जी जो होगा वो हेवी न्यूक्लियस का बढ़ जाएगा। अब बाइंडिंग एनर्जी बढ़ रहा है क्योंकि वॉल्यूम ज्यादा, भाई देख हेवी न्यूक्लियस का मतलब क्या है कि बड़ा साइज होगा उसका, मास नंबर ज्यादा, वॉल्यूम ज्यादा, बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा, तो वॉल्यूम एनर्जी टर्म भी क्या होगा? ज्यादा। अच्छा सर वॉल्यूम एनर्जी टर्म को डिनोट कैसे करते हैं? वॉल्यूम एनर्जी टर्म को बेसिकली हम लोग डिनोट करते हैं ईवी से। हम्म, सर पहले बताना था। हम्म, चल ठीक है। तो ईवी बढ़ रहा है तो ईवी भी क्या होगा? बढ़ जाएगा। बेसिकली कॉन्सेप्ट तो यही है भैया कि बाइंडिंग एनर्जी जो है, बाइंडिंग एनर्जी ये पूरे न्यूक्लियस का लिखा है बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है, ये पूरा न्यूक्लियस का जो बाइंडिंग एनर्जी है वो बढ़ जाएगा अगर न्यूक्लियस का मास नंबर ज्यादा होगा। कम मास नंबर होगा तो बाइंडिंग एनर्जी न्यूक्लियस का कम होगा। बहुत बढ़िया। तो हैवी न्यूक्लियस ये है, इसीलिए इसका बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है। अब जरूरी नहीं है कि हैवी, अब देख भाई साइज इसका और बड़ा होगा तो और इंटरेक्शन होगा, पूरा बोर्ड भर जाएगा इंटरेक्शन बनाते बनाते, इसका भी इंटरेक्शन होगा, इसका भी, इसका भी, ऐसे करते करते जितना बड़ा साइज होगा उतना इंटरेक्शन होगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं कि इसका एक फॉर्मूला निकालते हैं कि फॉर्मूला कैसे आएगा। तेरे को दिख रहा होगा कि साफ साफ ये इस पर डिपेंड कर रहा है, तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि जो ईबी है वो लीनियरली प्रोपोर्शनल है ए के। हम्म, बिल्कुल बोल सकते हैं। वैसे ही तरह जो ईवी होगा, वैसे ही तरह जो ईवी होगा, मतलब क्योंकि देख भाई, क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी जो है पूरे न्यूक्लियस का वो वॉल्यूम एनर्जी टर्म पे ही डिपेंड कर रहा है। भाई वॉल्यूम ज्यादा होगा तो बाइंडिंग एनर्जी तभी ज्यादा हो पाएगा। तो हम लोग इसको भी ऐसे कह सकते हैं। हाँ सर बिल्कुल बोल सकते हैं, बिल्कुल सही बात है, इसको भी ए के प्रोपोर्शनल बोल सकते हैं। अब थोड़ा एक्सपेरिमेंटली हम लोग जाते हैं, यहाँ पर एक कांस्टेंट भी होता है, उस कांस्टेंट को लिख के ऐसे मामला हम खत्म कर सकते हैं। यहाँ पर क्या करेंगे, प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे, कांस्टेंट दे देंगे E V is equals to A A और बात खत्म कर देंगे। लेकिन हम थोड़ा सा और आपको फील देना चाहते हैं कि ये कांस्टेंट जो है इसको ए वन लिखते हैं। ए वन क्या है यहाँ पर, just it is a constant. What is A one? A constant. इसके बाद थोड़ा भी हम लोग थ्योरी लिखेंगे पहले। हाँ सर मजा आएगा सर थ्योरी लिखने में। <laughs> ये ए वन एक कांस्टेंट है, ठीक है। थ्योरी लिखने में क्या मजा आता है यार सर, थ्योरी लिखने में ही तो मजा है। हम्म, A one is nothing but is is just a constant. हम ये सिंपल बता के आपको स्किप कर सकते हैं, बट हम चाहते हैं कि आप थोड़ा उसका और फील लें कि ये भाई यहाँ पर ए वन कैसे आया, उसको हम समझाएंगे अभी, ठीक है। पहले इसके बारे में कुछ बहुत थ्योरी लिख देते हैं। पहला बात कि ये आया कहाँ से, एक एक पॉइंट सब टर्म्स के बारे में लिखवाएंगे। तो वॉल्यूम एनर्जी टर्म जो होता है arises, arises due to interaction Interaction between the nucleons. Nucleons के बीच में भैया इंटरेक्शन होता है ना, इस न्यूक्लियॉन का इससे, इसके कितना लोग से है, ठीक है, और नेबरिंग न्यूक्लियॉन जितना अगल बगल है सबसे होता है। हाँ ठीक है सर। अच्छा, जितना ज़्यादा न्यूक्लियस का वॉल्यूम होगा, है ना, <clears throat> volume energy term increases, increases with respect to, किसके रिस्पेक्ट में इंक्रीज करेगा? ए के रिस्पेक्ट में। भाई ए मतलब मास नंबर न्यूक्लियस का जितना ज़्यादा होगा, मास नंबर नहीं कहो, मतलब कि भाई नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, ए का मतलब क्या है? नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, भाई ए का मतलब नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, ठीक। तो नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स ज़्यादा होगा तो वॉल्यूम एनर्जी टर्म ज़्यादा होगा। सिंपल बस इतना लिखते जाता है, उसमें लिखने की जरूरत नहीं। इंटरेक्शंस ही है ये, इंटरेक्शन से ही ये वॉल्यूम एनर्जी टर्म डिफाइन होता है। सही बात है ना भाई, जितना बड़ा वॉल्यूम रहेगा उतना इंटरेक्शन होगा भाई, छोटा वॉल्यूम रहेगा तो कम लोग रहेगा तो कम इंटरेक्शन होगा, सिंपल बात है। अब ये ए वन क्या है उसको थोड़ा फील करवाते हैं। देखिए जैसे मान ले यहाँ पर देखो उसका फील ले ले थोड़ा सा और, ये तो फील तो यही था भाई, ये वाला जो बना है। अब देख ध्यान से, यहाँ पर, यहाँ पर जैसे मान ले भाई कि दो लोग हैं, यहाँ पर दो लोग हैं तो दो लोग आपस में एक दूसरे से मान ले इंटरेक्ट कर रहा है। यहाँ पर कितना हम न्यूक्लियॉन्स लिया? टू न्यूक्लियॉन्स। कितना न्यूक्लियॉन लिया? टू न्यूक्लियॉन्स। तो न्यू टू न्यूक्लियॉन्स के बीच में कितना इंटरेक्शन बनेगा सर? One interaction. Two nucleon है अगर तो इंटरेक्शन तो एक ही, अरे इंटरेक्शन ये इसको प्यार करेगा, ये इसको, तो एक ही इंटरेक्शन हुआ ना, ठीक। अब अगर हमको यहाँ पर निकालना है ये लोग का बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, तो कैसे निकालेंगे बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन? पर न्यूक्लियॉन कह रहे हैं, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालेंगे। इन दोनों का बाइंडिंग एनर्जी पहले यू मान लेते हैं, इन दोनों का बाइंडिंग एनर्जी कितना मान लिए? यू, या तू ई भी लिख सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अपॉन यहाँ कितना लोग है? दो लोग हैं, इंटू दो, और नंबर ऑफ इंटरेक्शन कितना लोग इंटरेक्ट कर रहा है, तो एक आदमी इंटरेक्ट कर रहा है, एक इंटरेक्शन है ना यहाँ पर। तो यहाँ पर हम देखें, ये समझ में आया क्या किया हम, फिर से देखिए अच्छा ये क्या मिल रहा है हमको सर, ये मिल रहा है आपको बाइंडिंग एनर्जी, बहुत बढ़िया, ये बाइंडिंग एनर्जी मिला कि नहीं, ठीक है। और ये जो बाइंडिंग एनर्जी नहीं, नहीं मिला, I am sorry, binding energy per nucleon मिल गया, E N B, this is binding energy per nucleon. E N B का मतलब क्लियर है ना, दिख रहा है वीडियो में सब बहुत बहुत बढ़िया दिख रहा है। ई एन बी का मतलब क्या होता है? बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। यहाँ पर ये ए के जगह पे हम लिखे दो, क्योंकि यहाँ पर न, जो ए होता है उसका मतलब होता है मास नंबर या फिर नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन। तो नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन दो था, यहाँ पर दो लोग इंटरेक्ट कर रहा था, या तो प्रोटॉन प्रोटॉन या तो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन, तो इसलिए दो लिख दिए। और ये जो बाइंडिंग एनर्जी है उसी को हम यू लिख रहे हैं, ठीक है, इंटू वन, है ना। वन से क्यों मल्टीप्लाई किए? क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ इंटरेक्शन कितना था, वन, मतलब एक यूनिटरी मेथड लगाए। क्लियर है ना यहाँ पर? हम्म। अब सिमिलरली, सिमिलरली, सिमिलरली मेरा पर यहाँ पर जो न्यूक्लियॉन है यहाँ पर वाला, ठीक है, सिमिलरली, सिमिलरली मेरे पास, हम ए वन का लॉजिक बता रहे हैं, सिमिलरली अगर मेरे पास बारह न्यूक्लियॉन्स होगा, अगर मेरे पास बारह न्यूक्लियॉन्स होगा तो बारह न्यूक्लियॉन्स का मतलब है कि नंबर ऑफ इंटरेक्शंस कितना हो गया, जैसे यहाँ पर number of interactions, number of interactions one था, एन का मतलब नंबर ऑफ इंटरेक्शन। वैसे ही यहाँ पर अगर बारह न्यूक्लियॉन्स रहेगा तो नंबर ऑफ इंटरेक्शंस मेरे पास कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। बहुत बढ़िया। तो ये वाला जो नंबर आया इसको किससे मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा, ट्वेल्व से। तो ई एन बी कितना आ जाएगा, Mu by two into twelve. अब ये म्यू का मतलब पता है ना भाई, binding energy, binding energy mu का मतलब, ठीक है। तो ये कटेगा तो कितना आ जाएगा, सिक्स यू, कितना आ जाएगा, सिक्स यू, ठीक है। अब ये एक जनरल फॉर्मूला बन गया। हम ये मान के चलते हैं, हम ये क्या मान रहे हैं, इसको जनरल मान रहे हैं, जनरल केस। जनरल केस मतलब, जनरल केस मतलब हम ये मान के चल रहे हैं कि मेरे पास जो न्यूक्लियस है उसमें एक न्यूट्रॉन या एक प्रोटॉन बारह ही न्यूट्रॉन और प्रोटॉन से इंटरैक्ट कर रहा है। जरूरी नहीं है कि बारह से ही इंटरैक्ट करेगा, हम बारह यहाँ एज्यूम करके चले हैं, ये हम सपोज करके चले हैं, मान के चले हैं। यहाँ हम कॉन्सेप्ट समझाएँ ये वाला कैसे आता है रिजल्ट, और यहाँ पर हम ये बता रहे हैं कि अगर यहाँ पर हम बारह क्या लिख रहे हैं, तो हम ये मान के चल रहे हैं कि एक न्यूक्लियॉन, एक न्यूक्लियॉन बारह न्यूक्लियॉन्स के कॉन्टैक्ट में होगा, मतलब कि एक प्रोटॉन बारह प्रोटॉन या फिर एक न्यूट्रॉन बारह न्यूट्रॉन के कॉन्टैक्ट में होगा। तो उस लॉजिक से ये फॉर्मूला हम लोग लिख सकते हैं। म्यू बाई टू क्यों लिखे हैं, क्योंकि दो, ये दो के बीच का इंटरेक्शन को क्या लिखते हैं, म्यू बाई टू। देखिए यहाँ पर समझाएँ, अगर दो लोग इंटरेक्ट कर रहा है तो म्यू बाई टू, तो यहाँ पर ऐसा ऐसा कितना बारह, बारह इंटरेक्शंस बन रहा है, ट्वेल्व इंटरेक्शंस, तो mu by two into twelve, तो ये सिक्स यू आया। क्लियर है ना एकदम, कहीं पर डाउट होगा तो पूछ सकता है भाई, फिर से या फिर रिमाइंड करके देख ले वीडियो। तो अगर मेरे पास यहाँ पर हम किसी भी, ये तो कि, ए, किसी भी न्यूक्लियस को नहीं, ये तो जनरल हुआ केस। अगर मेरे पास, अगर कोई न्यूक्लियस रहेगा मेरे पास जिसका मास नंबर ए रहेगा, कोई न्यूक्लियस है मेरे पास जिसका मास नंबर कितना है ए, और उस न्यूक्लियस के बारे में हमको जानना है कि उसमें नंबर ऑफ इंटरेक्शंस कितना होगा, तो ये वाला जो मेरा टर्म आया है E N B, E N B का मतलब क्या है, ई एन बी का मतलब है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। तो अगर मेरे पास यहाँ पर पूरा न्यूक्लियस आ गया, क्योंकि ये जो निकला है किसके लिए निकला है, ये तो किसी एक न्यूक्लियॉन के लिए निकला है। सर ये एक न्यूक्लियॉन के लिए कैसे है, देख भाई यहाँ पर देख बारह न्यूक्लियॉन का मतलब क्या है कि एक न्यूक्लियॉन से बारह न्यूक्लियॉन इंटरेक्ट कर रहा है। तो ये जो फॉर्मूला हम निकाले हैं ये किसी एक न्यूक्लियॉन के लिए निकाले हैं, लेकिन मेरे पास तो सिर्फ जो नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है वो तो ए है, मेरे पास नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन कितना है ए, तो जो एक न्यूक्लियॉन का इंटरेक्शन निकला है उसको अगर हम ए से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जितना भी मेरे पास न्यूक्लियस है, जितना भी मेरे पास न्यूक्लियस नहीं, जितना भी मेरे पास न्यूक्लियॉन है पूरे वॉल्यूम में, उसका इंटरेक्शन मिल जाएगा। फिर से एक बार, जैसे भाई ये जो हम क्या निकाले हैं, ये हम किसी एक न्यूक्लियॉन का बारह न्यूक्लियॉन से इंटरेक्शन का वैल्यू निकाले हैं, किसी एक न्यूक्लियॉन का बारह न्यूक्लियॉन से जो इंटरेक्शन हो रहा है उसका वैल्यू निकाले। वैसे ही जो अगला न्यूक्लियॉन है वो बारह और से इंटरेक्ट कर रहा होगा, तो ये कि, किस पे डिपेंड कर रहा है कि कितना और इंटरेक्शन हो रहा होगा, कितना ऐसा ऐसा न्यूक्लियॉन और इंटरेक्ट कर रहा होगा, मास नंबर पे। जितना ज्यादा न्यूक्लियस का मास नंबर होगा या फिर जितना ज्यादा न्यूक्लियस का नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन होगा उतना ज्यादा उसका इंटरेक्शन होगा। तो जो एक का आया है उसको हम अगर सारे का मास नंबर से मल्टीप्लाई कर दे तो पूरे का मालूम नहीं चल जाएगा। समझ आया कि नहीं आया? और वो जो पूरे का मालूम चलता है उसी को बोलते हैं वॉल्यूम एनर्जी टर्म। मतलब वॉल्यूम एनर्जी टर्म बेसिकली इस बात के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि कितना न्यूक्लियॉन्स आपस में एक दूसरे से पेयर बना बना के, पेयर बना बना के इंटरेक्ट करेगा। और ऑब्वियसली ये ए का वैल्यू बढ़ेगा तो वॉल्यूम एनर्जी टर्म बढ़ेगा। जित-, जितना ज्यादा ए का वैल्यू होगा, मतलब जितना लोग होगा उसके अंदर, ए का मतलब क्या है, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन, जितना नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन होगा उसके अंदर उतना ज्यादा इंटरेक्शन बढ़ेगा। क्लियर है कि नहीं? और यहाँ पर ये ई एन बी क्या हो जाएगा, कांस्टेंट, क्योंकि वो एक न्यूक्लियॉन का प्यार है, एक न्यूक्लियॉन का प्यार तो सिक्स you ही रहेगा हमेशा। जहाँ पर यू का मतलब क्या है, कुछ नहीं, बाइंडिंग एनर्जी।
बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, जैसे यहाँ से अगर हम लोग, यहाँ से हम बता दिए आपको, ये वाला देख लीजिएगा, कहीं पर भी इसको डाउट होगा तो आप पूछ सकते हैं। ये यू का मतलब क्या है, बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है, उसको यहाँ पर मास नंबर दो था तो दो लिख दिए, और बाकी यहाँ पर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालने के लिए यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई किया। वन से क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि नंबर ऑफ इंटरेक्शन वन बाकी हम बता चुके हैं, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर भी किए, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकाले, म्यू बाई टू लिखे, और ट्वेल्व था नंबर ऑफ इंटरेक्शंस, तो नंबर ऑफ इंटरेक्शंस ट्वेल्व लिख दिए, ठीक है। जो भी रहेगा इस वाले फॉर्मूला का मतलब यहाँ पर क्या किए हम, यहाँ पर यूनिटरी मेथड यूज करके कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरे का निकल गया, कहीं पर डाउट है तो भाई पूछ सकते हैं। बाकी आप डायरेक्ट ये कर सकते हैं भैया कि बाइंडिंग एनर्जी जैसे मास नंबर के प्रोपोर्शनल होता है, वैसे ही वॉल्यूम एनर्जी टर्म जो है वो भी मास नंबर के प्रोपोर्शनल है, प्रोपोर्शनलिटी हटा के ये कांस्टेंट आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पर हम बता रहे हैं कि यहाँ पर ये जो कांस्टेंट है, this is the constant, this is the constant, और उसी कांस्टेंट को हम क्या बोल रहे हैं, this is the constant, किसको हम इसको कैसे ले लिया, sorry guys, sorry guys, this is the constant ना, एक्चुअली सॉरी, गलतियों के लिए माफ कर देना भाई, कभी कभी इधर उधर गलती से हो जाता है, ठीक है। दिस इज द कांस्टेंट ना, ये वाला ई एन बी, क्योंकि ये तो वेरिएबल होगा ना, ई ए का वैल्यू तो वेरिएबल होगा, ठीक है। और यहाँ पर ये ई एन बी कितना होगा, यहाँ पर लिखा हुआ भी है सिक्स यू, और इसी को हम क्या मान रहे हैं, ए वन। तो ए वन हम किसको माने, क्लियर है। जैसे ए वन यहाँ पर कांस्टेंट बोल के निकल रहे थे, तो हम आपको यहाँ पर समझा दिए ए वन किसको हम ले रहे हैं, सिक्स यू को, क्योंकि नंबर ऑफ इंटरेक्शन जो कर रहा है वो तो ट्वेल्व ही कर रहा है, ट्वेल्व न्यूक्लियॉन से ही करेगा, ये हम कांस्टेंट माने। हो सकता है कि किसी और में चौदह इंटरेक्शन होगा, तो ये जो ए वन है उसका वैल्यू किसी अलग न्यूक्लियस के लिए अलग होगा, हम तो ट्वेल्व इंटरेक्शन लेके चले। फील आया ये टॉपिक की नहीं आया, वॉल्यूम एनर्जी टर्म क्या होता है। Volume energy term basically binding energy से ही डिसाइड होता है। बाइंडिंग एनर्जी कौन सा, टोटल बाइंडिंग एनर्जी है ना, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन नहीं, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन तो किसी एक इंटरेक्शन के बारे में है, तो इसलिए वॉल्यूम एनर्जी टर्म कहीं ना कहीं, देख फॉर्मूला भी तेरे को सिमिलर दिख रहा होगा, वॉल्यूम एनर्जी टर्म कहीं ना कहीं बाइंडिंग एनर्जी से ही डायरेक्टली लिंक्ड होता है, यहां से दिख रहा होगा। समझ आया भाई, फील आया ये, ठीक है। तो ये हम लोग का जो हुआ ये पहला इक्वेशन हुआ, यहां पर हम लोग इसको मान लेते हैं this is the our first equation, ठीक है, this is the our first equation. वाह सर क्या इंग्लिश है सर, वाह। तो <laughs> इसको फर्स्ट इक्वेशन, यहाँ पर मास नंबर ए का मतलब ए ए वन कांस्टेंट और ईवी का मतलब वॉल्यूम एनर्जी टर्म। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे सरफेस एनर्जी टर्म का। ये एकदम क्लियर हो गया, फील हो गया भाई, फील आना ज्यादा इंपॉर्टेंट है जी भाई, इतना नंबर ऑफ इंटरेक्शन कर रहा है उसके बेसिस पे हम लोग ये वॉल्यूम एनर्जी टर्म डिसाइड करते हैं। अच्छा, ये वॉल्यूम एनर्जी टर्म जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा इंटरेक्शन होगा। हाँ, इतना तो समझ में आना चाहिए भाई, इतना बताने के बाद। Volume energy term, volume energy term में जितना बड़ा वॉल्यूम होगा न्यूक्लियस का उतना ज्यादा क्या होगा यहां पर, इंट्रैक्शन। यस सर, ठीक है, ओके। अब भाई जल्दी से हम लोग आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टर्म को, जिसको हम लोग बोलते हैं surface energy term. Surface energy term, surface energy term, surface energy term, hmm surface energy term. Surface energy term मतलब कि जो आ, मेरा जो न्यूक्लियस होता है, <clears throat> दूसरा पॉइंट है मेरा जो न्यूक्लियस है उसका सरफेस एरिया कैसा पार्टिसिपेट करता है। अगर सरफेस एरिया बड़ा रहेगा न्यूक्लियस का तो फायदा है, छोटा रहेगा तो क्या है। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर दूसरा आपको टर्म लिखना है surface energy term. Surface energy term, surface energy term, इसको हम लोग डिनोट करते हैं ई और यहाँ पर लिखते हैं एस। ई एस का मतलब सरफेस एनर्जी टर्म। क्या होता है भाई ये? देख भाई, जैसे यहाँ पर मान ले तेरा न्यूक्लियस है, ये एक न्यूक्लियस है प्यारा सा खूबसूरत सा, ठीक है, और यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर हम लोग एक और न्यूक्लियस ले लें, छोटू सा, ये छोटा सा न्यूक्लियस ले लेते हैं, ठीक है। अब तेरे को दिख रहा होगा कि ये जो न्यूक्लियस है, यहाँ पर मान ले कि एक बीच में न्यूक्लियस का बात चल रहा है, यहाँ पर एक बीच में न्यूक्लियॉन होगा, वो इस न्यूक्लियॉन से, इस न्यूक्लियॉन से, इस न्यूक्लियॉन से, इस न्यूक्लियॉन से, इस न्यूक्लियॉन से इंटरेक्ट कर रहा होगा, और भी बहुत सारे न्यूक्लियॉन से इंटरेक्ट कर रहा होगा। ये जो सरफेस वाला न्यूक्लियॉन है, अच्छा पहली बात तो हम लोग ये मान के चल रहे हैं यार, जो न्यूक्लियस है, जो न्यूक्लियस है वो नियरली क्या है, स्फेरिकल, स्फेरिकल इन शेप है। ये सारा बात अज्यूम करके ही हम लोग चल रहे हैं, स्फेरिकल मानते हैं उसको, तब ना ये फॉर्मूला लिखते हैं R is equals to R naught A की पावर वन बाई थ्री, जहां पर आर का मतलब radius of the nucleus, A का मतलब mass number and R naught is nothing but a constant, ठीक है, ये सब पता होना चाहिए। हम्म। तो ये जो न्यूक्लि-, ये जो बीच वाला है ये इन सबसे इंटरेक्ट कर रहा है, और ये जो साइड वाला न्यूट्रॉन है इसको इधर से इंटरेक्शन मिल रहा है, इधर से इंटरेक्शन मिल रहा है, इधर से मिल रहा है, इधर से मिल रहा है, इधर से मिल रहा है। बाहर की तरफ तो कोई और है नहीं, बाहर तो इलेक्ट्रॉन तो नहीं है इंटरेक्शन दे रहा होगा ना वो वाला न्यूट्रॉन को या फिर प्रोटॉन को, तो ये न्यूट्रॉन जो है वो किसी और से इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा है। यहाँ पर जो न्यूट्रॉन होगा वो अंदर वाले जितना न्यूट्रॉन्स है उनसे इंटरेक्ट कर रहा होगा, बाहर तो कोई ऐसा होगा नहीं ना भाई जो उससे इंटरेक्ट करेगा। बहुत बढ़िया। ये बीच में जो लोग हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ का उठाएंगे तो इसको भी सब तरफ से इंटरेक्शन मिल रहा है। सरफेस वाला के साथ बहुत भेदभाव है भाई, सरफेस में जितना न्यूक्लियॉन्स है उनको इस तरफ से, इस तरफ वाला एरिया खाली है, मतलब कि यार यहाँ पर जो न्यूक्लियस है वो थोड़ा अनस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। कारण ये है कि ये सरफेस वाले लोग को तो कोई भाव ही नहीं मिल रहा है, मतलब सरफेस में पहुंचते पहुंचते ये न्यूक्लियस का जो मतलब कि अट्रैक्शन है जो चारों तरफ से होता है वो थोड़ा टूट जा रहा है, ठीक है। तो अगर हम लोग एक बड़ा न्यूक्लियस सोच लें, तो छोटा न्यूक्लियस था, बड़ा न्यूक्लियस सोच लें तो उसमें तो सरफेस में बहुत लोग ऐसा होगा, इसमें तो बहुत कम लोग हैं, जैसे यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः कम लोग होगा, बट इस वाले में तो बहुत सारा ऐसा लोग होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है, तो बीच वाला तो खुश होगा भाई, बीच वाला को तो इधर से इंटरेक्शन मिल रहा है, इधर से मिल रहा है, इधर से मिल रहा है, इधर से मिल रहा है, सब तरफ से मिल रहा है, चारों तरफ से, सामने से, आगे पीछे, सब तरफ से इंटरेक्शन मिल रहा है। लेकिन ये जो सरफेस वाला है इसको तो सिर्फ अंदर की तरफ इंटरेक्शन मिल रहा है सो मिल रहा है, बाहर की तरफ तो कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। और ये सरफेस वाला जितना ज़्यादा होगा, ये सरफेस वाला जितना बढ़ते जाएगा उतना ज़्यादा न्यूक्लियस अनस्टेबिलिटी की तरफ जाएगा। सर क्यों जाएगा अनस्टेबिलिटी की तरफ? अरे भैया अनस्टेबिलिटी की तरफ इसलिए जाएगा क्योंकि देख सरफेस वाला अगर बढ़ेगा तो अनस्टेबिलिटी की तरफ इसीलिए जाएगा क्योंकि सरफेस जितना बड़ा होगा, सरफेस इस न्यूक्लियस का जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा सरफेस वाला लोग को संभालने वाला नहीं रहेगा, क्योंकि बाहर से कोई थोड़ी ऐसे दबा रहा है न्यूक्लियस को। भाई जो न्यूक्लियर फोर्स है वो तो शॉर्ट रेंज अंदर में ही लगता है, और इसके अगल बगल तो कोई पार्टिकल होता नहीं ना न्यूक्लियस के अगल बगल। हम्म, तो ये सरफेस वाला लोग को कोई सपोर्ट करने के लिए बाहर की तरफ से नहीं कि अंदर प्रेशर कर रहा है कि तुम न्यूक्लियस ऐसे दब के रहो। तो ये सरफेस वाला जो ये न्यूक्लियॉन्स है, न्यूक्लियॉन्स मतलब वही न्यूट्रॉन प्रोटॉन, ये लोग न्यूक्लियस को तोड़ना चाहेगा, कहीं ना कहीं न्यूक्लियस को अनस्टेबिलिटी की तरफ लेके जाएगा। हाँ, और अनस्टेबिलिटी की तरफ लेके जाएगा तो न्यूक्लियस अनस्टेबल हो जाएगा। तो ऑटोमेटिकली जो न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी है उसको हम लोग को कम करना पड़ेगा। मतलब कि ये जो सरफेस एनर्जी टर्म है, अगर ये बढ़ेगा तो न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी कम होगा। बोलिएगा सर न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी को सरफेस एनर्जी, अरे भैया देख, न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी जितना ज़्यादा होता है उतना ज़्यादा न्यूक्लियस को स्टेबल माना जाता है। अगर किसी न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी कम है तो उसको कम स्टेबल माना जाता है। कम होने का मतलब है कि उसका जो न्यूट्रॉन प्रोटॉन है वो जब जुड़ा है तो ज़्यादा एनर्जी खर्च नहीं किया है जुड़ते वक्त। अब ये जो न्यूक्लियस हम कह रहे हैं कि बाइंडिंग एनर्जी कम होगा, ये सरफेस एरिया इसका बढ़ने से न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी कम होगा। कारण क्या है? क्योंकि यहाँ पर इंटरेक्शन खराब हो रहा है। क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी कहीं ना कहीं किससे रिलेटेड है? इंटरेक्शन से, कि इंटरेक्शन कितना अच्छा हो पा रहा है। लेकिन ये सरफेस एरिया बढ़ने से इन सरफेस वाले मॉलिक्यूल्स अंदर वाले का तो ठीक है, जैसे मान ले यहाँ पर जो होगा वो तो बढ़िया इधर इधर इस तरफ पीछे ऊपर सब तरफ इंटरेक्ट कर रहा होगा, लेकिन यहाँ पर ये जो सरफेस वाला है वो तो इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा होगा, उसके लिए तो नुकसान है भाई ना सरफेस में जो बढ़ रहा है। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि बाइंडिंग एनर्जी को कहीं ना कहीं ये सरफेस एरिया वाला चीज़ घटा देगा। इसलिए हम लोग को डिफाइन करना पड़ा सरफेस एनर्जी टर्म, ताकि हम लोग ये बता सकें कि सरफेस एरिया बढ़ाने से, वॉल्यूम बढ़ाने से तो बढ़िया चल रहा है, लेकिन सरफेस एरिया बढ़ा के बात गड़बड़ कर दे रहा है, क्योंकि सरफेस वाले लोग को भाव कोई दे ही नहीं रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर हम पहले बताते हैं कि जो सरफेस एरिया जो है, न्यूक्लियस का जो सरफेस एरिया है वो कहीं ना कहीं ये ई एस का मतलब क्या बोले हम, सरफेस एनर्जी टर्म है ना। ये क्या कर रहा है बाबू, यहाँ पर लिखते हैं हम इसके बारे में, ठीक है। This term basically, basically sir अंग्रेजी, हाँ, basically decreases the value of binding energy, binding energy, hmm, because, because the surface, surface nucleon, surface nucleon are not, are not pulled by any external, any external interaction, any external interaction from outside. मतलब बाहर से कोई इसको एक्सटर्नल इंटरेक्शन नहीं मिल रहा है। किनको नहीं मिल रहा है? ये जो न्यूक्लियॉन्स है इसको बाहर की तरफ से कोई एक्सटर्नल इंटरेक्शन नहीं मिल रहा है, तो इसलिए उनका बुरा हालत है। तो सरफेस एनर्जी टर्म कहीं ना कहीं जो मेरा न्यूक्लियस है उसका स्टेबिलिटी को, मतलब बाइंडिंग एनर्जी को कम करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो आप क्या करना पसंद करेंगे, आप क्या करना पसंद करेंगे, इसको बढ़ाना पसंद करेंगे घटाना? सर सरफेस एनर्जी का तो बढ़ाना ही, घटाना ही ठीक रहेगा। बिल्कुल सही बात है, इसको घटाना ही ठीक रहेगा। तो हम एक मान, एक बात मान लेते हैं कि जो न्यूक्लियस है इसका रेडियस are है, मान लीजिए न्यूक्लियस का रेडियस are है, न्यूक्लियस है इसका रेडियस are है, ठीक है। तो न्यूक्लियस का जो सरफेस एनर्जी टर्म है वो न्यूक्लियस का किसका डिपेंडेंट होगा, सरफेस एरिया पे, सही बात है ना। सरफेस एरिया न्यूक्लियस का जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा इसका सरफेस एनर्जी टर्म होगा। तो वही हम लिखेंगे, स्फेयर है ना न्यूक्लियस, स्फेरिकल इन शेप होता है, और उसका सरफेस एरिया कितना होता है न्यूक्लियस का, फोर पाई आर स्क्वायर, वही लिखे हैं, ठीक है। अब यहाँ से जब हम प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे तो प्रोपोर्शनलिटी हटा के एक कॉन्स्टेंट देना पड़ेगा, हम्म, प्रोपोर्शनलिटी हटा के एक कांस्टेंट देना पड़ेगा, और उस कांस्टेंट को हम बोलेंगे ए टू। वहां पर एक कांस्टेंट ए वन लिए थे ना, अब इस ए टू को लेने का कोई लॉजिक नहीं, this is just a constant proportionality हटाने के लिए, कोई कॉन्सेप्ट नहीं है इसके पीछे, ये ए टू को क्यों लिए, क्योंकि सारा कॉन्सेप्ट तो ये रेडियस पे ही छुपा है भाई। रेडियस जितना बड़ा होगा सरफेस एरिया पे उतना ज़्यादा मॉलिक्यूल आएगा, सरफेस एरिया में जितना मॉलिक्यूल नहीं, सॉरी सरफेस एरिया में उतना ज़्यादा न्यूक्लियॉन आएगा, और सरफेस एरिया में जितना ज़्यादा न्यूक्लियॉन आएगा उतना न्यूक्लियस अनस्टेबिलिटी की तरफ जाएगा। हाँ सर समझ गया सर। तो यहाँ पर हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, और ये आर का मतलब हम लोग पढ़े हैं are not a की पावर वन बाई थ्री, तो ये आर के जगह पे डालेंगे are not a की पावर वन बाई थ्री, तो minus A two four pi, ये आर के जगह पे are not a की पावर वन बाई थ्री की होल स्क्वायर। हाँ तो यहाँ से हो जाएगा minus A two four pi R naught. अच्छा एक काम करते हैं ना कि अभी कांस्टेंट लेके आना, अकॉर्डिंग टू मी अभी कांस्टेंट लेके आना ठीक नहीं रहेगा। एक minute, sorry guys, sorry for the inconvenience, I am sorry for the inconvenience, माफ कर देना भाई कहीं पर गलती है। पर यहाँ पर देखो, यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी अभी नहीं लाना था सर, क्यों नहीं लाना था सर, सर क्यों नहीं लाना था बता रहे हैं अभी। यहाँ से प्रोपोर्शनैलिटी, अच्छा यहाँ पर देख भाई फोर पाई, ये आर के प्लेस पे हम डालेंगे are not a की पावर वन बाई थ्री, कैसे आया ये रेडियस होता है न्यूक्लियस का, जहाँ पर यहाँ पर ए का मतलब क्या है मास नंबर, ठीक है, तो are not a की पावर वन बाई थ्री की होल स्क्वायर की सर की ई एस। अब यहाँ पर हो जाएगा proportionality four pi, four pi भी कांस्टेंट हटा देंगे उसको भी भाई, फोर पाई जो है इस प्रोपोर्शनैलिटी के अंदर जाएगा क्योंकि वो भी एक कांस्टेंट है। यहाँ पर ये are not का क्या हो जाएगा स्क्वायर, और यहाँ पर ए की पावर हो जाएगा two by three, two by three. तो यहाँ से ई एस कितना आ जाएगा, यहाँ देख ले भाई, यहाँ से E S is equals to, यहाँ से प्रोपोर्शनैलिटी को जो है उसको हम यहाँ पर ये सारा जितना टर्म्स है ये सारा तो कांस्टेंट है क्योंकि मास नंबर ही तो सिर्फ वेरिएबल होता है, are not का भी वैल्यू कुछ होता है वन पॉइंट जीरो थ्री ऐसे कुछ होता है, I don't know. तो यहाँ पर ये हो जाएगा ए, और ए कितना हो जाएगा, ये आपका सेकंड टर्म चल रहा है तो ए टू ले लेते हैं, और यहाँ पर ना एक माइनस भी लगाते हैं अपने मन से। हाँ सर माइनस क्यों लगाते हैं सर बताएंगे अभी हम। माइनस यहाँ से हो जाएगा ए की पावर टू बाई थ्री, और यहाँ पर आप एकदम जज्बात के साथ अच्छा से फील कर रहे होंगे कि ये जो ए टू है ये इन कांस्टेंट के जगह पे आया है, तो जो ए टू है उसका वैल्यू क्या होगा, क्लियर है ना, फोर पाई are not का स्क्वायर। अब सर माइनस क्यों लगाया ये बताइए, माइनस क्यों लगाया ये बताइए, माइनस क्यों लगाया ये बताइए। माइनस इसलिए लगाया है भैया क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी जब हम निकालेंगे, बाइंडिंग एनर्जी में, बाइंडिंग एनर्जी में पहले हम लोग वॉल्यूम एनर्जी टर्म लिए, हम्म, ठीक है, अभी निकाले थे वॉल्यूम एनर्जी, उसमें माइनस करेंगे हम लोग ई एस को, क्योंकि ये जो ई एस है इसका वैल्यू बढ़ने से बाइंडिंग एनर्जी का वैल्यू कम होता है, तो इसलिए ई एस जो होता है वो बाइंडिंग एनर्जी को घटाता है, इसलिए माइनस करना पड़ रहा है, इसलिए यहाँ पर माइनस लेके चल रहे हैं ताकि ये ईवी से माइनस होकर बाइंडिंग एनर्जी को घटा दे। पहले यहाँ पर ये ई एस था नहीं, पहले सिर्फ यहाँ पर बाइंडिंग एनर्जी ईवी के बराबर था, लेकिन अब क्या हुआ, मजबूरी में यहाँ पर ई एस भी लाना पड़ा क्योंकि हमको याद आया अरे यार liquid drop model तो ये बोलता है कि न्यूक्लियस स्फेरिकल होता है, स्फेरिकल के हिसाब से तो कुछ ऐसा कंडीशन बनेगा, क्लियर है, इसलिए यहाँ पर इसको माइनस करना पड़ेगा। तो अभी तक हम लोग यहाँ तक पहुंचे हैं, फॉर्मूला में धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, इक्वेशन टू ले लेते हैं उसको, ये समझ में आया ना, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हम बता रहे हैं। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं hashtag negative sign indicates, negative sign indicates that the surface, that the surface, एक minute, that, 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 that the surface energy term Decreases decreases E B E B को डिक्रीज करने में वो तुला होता है सरफेस एनर्जी टर्म। इस बात को वो माइनस साइन यहाँ पर कंफर्म कर रहा है। समझ गए सर? तो ये लिख ले भाई, आगे बढ़ते हैं हम लोग अब, ठीक है। <clears throat> अब इसको हम लोग हटाते हैं और नेक्स्ट टर्म की तरफ चलते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं कूलम्बिक एनर्जी टर्म। जल्दी जल्दी करेंगे भाई, कूलम्बिक एनर्जी टर्म। नेक्स्ट हम लोग का टर्म क्या है? Coulombic energy term, Coulombic energy term, Coulombic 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 energy term. Next लिखना है कूलम्बिक एनर्जी टर्म। हम्म, तो कूलम्बिक एनर्जी टर्म किस बारे में है कि भैया मेरा जो न्यूक्लियस होता है, भैया बाबू मेरे अंदर जो न्यूक्लियस होता है, उस न्यूक्लियस, हाँ मेरे अंदर, हाँ मेरे अंदर भी है न्यूक्लियस, हम्म, हर इंसान के अंदर न्यूक्लियस है। तो उस न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है कि बहुत सारा न्यूक्लियॉन होता है। हाँ ये बात तो सही है। और ये बहुत सारा न्यूक्लियॉन आपस में एक दूसरे से क्या करता है? इंटरैक्ट। हम्म, तो होता क्या है कि इसके अंदर प्रोटॉन भी तो है, सिर्फ न्यूक्लियॉन का मतलब क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों, तो प्रोटॉन भी है। अब ये प्रोटॉन भी आपस में एक दूसरे को क्या करेगा? रिपल। अब प्रोटॉन प्रोटॉन जो होता है न्यूक्लियस के अंदर बहुत पुराना स्टोरी है कि रिपल्शन होता है उसमें। अब वो रिपल्शन तेरे को भी पता होगा कि रिपल्शन जो है वो न्यूक्लियस को क्या करेगा? वीक, स्ट्रॉन्ग तो करेगा नहीं कहीं से, वीक करने के लिए ही वो जो रिपल्शन होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा। तो वही हम लोग का जो नेक्स्ट टर्म है that is तीसरा टर्म, और ये इसको कूलम्बिक एनर्जी टर्म क्यों बोलते हैं? क्योंकि प्रोटॉन प्रोटॉन आपस में एक दूसरे को रिपल कर रहा है, इसीलिए इसको हम लोग कूलम्बिक एनर्जी टर्म के नाम से जानते हैं। और ये रिपल्शन के वजह से क्या होता है, न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी कम होता है। क्योंकि देख भाई, बाइंडिंग एनर्जी तब तब कम होगा जब जब जो मेरे पास डिफरेंट टर्म्स है वो न्यूक्लियस का स्टेबिलिटी को कम करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो ये जो कूलम्बिक एनर्जी टर्म हम लोग डिफाइन करेंगे ये न्यूक्लियस का स्टेबिलिटी को घटाएगा, घटाएगा, घटाएगा। ठीक है, क्यों घटाएगा? क्योंकि प्रोटॉन प्रोटॉन एक दूसरे को रिपेल करेगा, और ऑब्वियसली न्यूक्लियस का साइज जितना बड़ा होगा, ऑब्वियसली न्यूक्लियस का साइज जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा ये जो कूलम्बिक एनर्जी टर्म है वो न्यूक्लियस में रिपल्शन बढ़ाएगा और न्यूक्लियस को अनस्टेबिलिटी की तरफ लेके जाएगा। हाँ सर समझ गए सर। तो तीसरा टर्म क्या है? <clears throat> Coulombic, Coulombic energy term, Coulombic energy term. इस कूलम्बिक एनर्जी टर्म को हम लोग डिनोट करते हैं ईसी से। क्या लिखते हैं इसको हम लोग? ई सी। इसका मतलब क्या होता है? <clears throat> यहाँ पर लिखते हैं, आइए देखते हैं। तो यहाँ पर पहले हम ना थोड़ा सा समझा देते हैं बना करके। देख भाई, जैसे मान ले ये न्यूक्लियाई है और न्यूक्लियाई में यहाँ पर मान ले एक न्यूक्लि-, ये है न्यूक्लियस। तो ये न्यूक्लियस जो है, न्यूक्लियस नहीं सॉरी यार, ये न्यूक्लियस है या न्यूक्लियाई है, और इसके अंदर एक प्रोटॉन है, हैं। अब ये प्रोटॉन जो है इस पॉजिटिव प्रोटॉन से रिपेल होगा, ये भी उसको रिपेल करेगा, एक दूसरे को ये लोग अट्रैक्ट नहीं रिपेल कर रहा है भाई, अट्रैक्शन जैसा बना दिया हम, ये रिपेल कर रहा है इसको, ये भी रिपेल कर रहा है इसको। अब ऐसा नहीं कि लोग का रिपल्सन खत्म हो गया, यहाँ पर जो प्रोटॉन होगा, यहाँ पर प्रोटॉन, ये भी आपस में एक दूसरे को रिपेल करेगा। अब यहाँ पर एक प्रोटॉन है और यहाँ पर प्रोटॉन है, तो ये भी एक दूसरे में आपस को एक दूसरे को रिपेल कर रहा है। अट्रैक्ट नहीं भाई, repel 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 repel, ये उसको रिपेल कर रहा है, वो बोल रहा है तो उसको, तो मतलब ऐसे लोग रिपेल हो रहा है बेसिकली, ऐसे भाग रहा है और ये ऐसे भाग रहा है। तो ये सारा प्रोटॉन्स आपस में एक दूसरे को रिपेल करने के लिए एकदम तैयार है, मतलब रिपल्शन के लिए ही यहाँ पर ये लोग एकदम खतरनाक खड़ा हुआ है। तो अब ये रिपल्शन यहाँ भी तो होगा, हाँ, मतलब कोने कोने में ये रिपल्शन हो रहा है। न्यूक्लियस जितना प्रोटॉन है सारे प्रोटॉन में एकदम कोने कोने में ये रिपल्शन ये लोग के बीच में चल ही रहा है, एकदम कायम है रिपल्शन मतलब, हाँ।
तो इस, क्यों इसका कारण क्या है कि यहाँ पर जो कूलम्बिक रिपल्शन है, मतलब जो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में रिपल्शन हो रहा है, ये एक, ये एक लॉन्ग रेंज फोर्स है। कूलम्बिक रिपल्शन जो होता है, कूलम्स फोर्स जो होता है, वो एक लॉन्ग रेंज फोर्स होता है। न्यूक्लियर फोर्स तो कहीं यहीं पर छोटा जगह में लग रहा होगा। न्यूक्लियर फोर्स का काम क्या होता है कि न्यूक्लियॉन्स को बाइंड करके रखना, जोड़ करके रखना। तो न्यूक्लियर फोर्स तो कहीं यहीं पर लग रहा होगा। न्यूक्लियर फोर्स का तो रेंज बहुत छोटा होता है। और बाकी जो न्यूक्लियर रिपल्शन है, जो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में रिपल्शन है, वो तो पूरे न्यूक्लियस में, पूरे उसके वॉल्यूम में लग रहा होगा। इसीलिए कूलम्बिक एनर्जी टर्म बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर से। हाँ सर समझ गया। तो ये टर्म क्या आया, क्यों आया ये term? <clears throat> This arose due to the, due to the repulsion, due to the repulsion between proton proton in the nucleus, and since, and since ये जो एक, जो तुम आपका Coulombic energy term, since this, um, Coulomb force, Coulomb का कैपिटल सी लिखेंगे हम लोग, Coulomb repulsion, Coulomb repulsion is a long range force, long range force, so it cannot be neglected, इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं, कैनॉट बी नेग्लेक्टेड, बहुत बड़ा मतलब इसका रोल होगा इसमें, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पर, <clears throat> हम्म, Coulombic energy term also decreases EB. Coulombic energy term भी जो है वो बाइंडिंग एनर्जी को डिक्रीज करने के लिए ही रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ये भी क्या कर रहा है भाई, ये रिपल्शन पैदा करके बर्बाद कर रहा है पूरा न्यूक्लियस को, है ना, रिपल्शन करके ये लोग दूर होकर तोड़ना चाह रहा है। अब हम लोग ना बहुत डेप्थ में जानेंगे इसको। कूलम्बिक एनर्जी टर्म ऐसे हवा में पढ़ने वाला नहीं, थोड़ा बहुत डेप्थ में, गहराई में जाके पढ़ने वाला है। तो कूलम्बिक एनर्जी टर्म को बहुत गहराई से हम लोग समझेंगे, ठीक है। इसको डिनोट ईसी से कर रहे हैं। ये सारा थ्योरी हो गया, थ्योरी उम्मीद करते हैं आपको समझ में आएगा। जितना बड़ा न्यूक्लियस होगा उतना ज़्यादा कूलम्बिक एनर्जी रिपल्शन होगा, बड़ा न्यूक्लियस में और ज़्यादा प्रोटॉन होगा, ज़्यादा प्रोटॉन होगा तो रिपल्शन बढ़ जाएगा, दिख रहा होगा साफ साफ, ठीक है। तो आइए इसको एकदम हम लोग डिटेल में एक एक करके बारीकी से पढ़ते हैं इसको, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे ना, इसका डेरिवेशन करेंगे। अभी हम लोग पहले कैसे इसका डेरिवेशन करेंगे, ऐसे डेरिवेशन इसका ऐसे लॉजिक से नहीं करेंगे हम लोग, जैसे पीछे वाला जितना कर रहे थे कुछ कुछ लॉजिक भी लगा रहे थे, इसका एकदम बारीकी से एकदम अच्छा से जाके करेंगे तब समझ में आएगा। मतलब न्यूक्लियस का फॉर्मेशन से, न्यूक्लियस का फॉर्मेशन से लेके पूरा डेरिवेशन करेंगे, एकदम क्लियर होगा आपको इसका, ठीक है। देखिए हर एक टर्म का आपको डेरिवेशन एग्जाम में तो करना ही होगा, उससे भाग नहीं सकते। तो यहाँ पर जैसे हम लोग मान लेते हैं कि एक हम लोग न्यूक्लियस बना रहे हैं, ठीक है, हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक न्यूक्लियस बना रहे हैं, ठीक है। We construct a nuclei. हम लोग एक न्यूक्लियाई बनाते हैं और न्यूक्लियाई कैसे बनेगा, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ढेर सारा ऐसे ऐसे स्फेयर लेंगे और ये सारा स्फेयर्स को आपस में एक दूसरे से ओवरलैप करवाएँगे। तो ऐसे ओवरलैप करते करते एक बड़ा न्यूक्लियस तैयार होगा, ठीक है। और हम लोग क्या किए लास्ट में यहाँ पर इसको छोड़ दीजिए, लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक न्यूक्लियस लेते हैं, ठीक है, एक न्यूक्लियस। अच्छा, इस न्यूक्लियस पे, इस न्यूक्लियस का अभी तक रेडियस कितना है, आर। न्यूक्लियस को और बड़ा बनाना है, ठीक है, लेकिन अभी तक जो हम रेडियस लिए है न्यूक्लियस का वो आर है। अभी आर रेडियस तक ये न्यूक्लियस तैयार हो चुका है। तो जब ये न्यूक्लियस अभी आर रेडियस तक तैयार हो चुका है, ठीक है, ढेर सारा स्फेयर को ओवरलैप करके, स्फेयर ही स्फेरिकल ही होता है ना न्यूक्लियस, हम्म, तो न्यूक्लियस के अंदर चार्ज भी होता है। तो हम लोग क्या किए होंगे कि इन्फिनिटी से कहीं दूर इन्फिनिटी से उठा उठा के चार्ज इसमें रख रहे होंगे, उठा उठा के चार्ज इसमें रख रहे होंगे, उठा उठा के चार्ज इसमें रख रहे होंगे, और वही चार्ज, वही चार्ज, और हम लोग यहाँ पर बेसिकली पॉजिटिव चार्ज का बात करेंगे क्योंकि Coulombic energy term positive charge के लिए ही डिफाइंड होता है। हम ये सोच के चल रहे हैं कि इन्फिनिटी से हम ढेर सारा पॉजिटिव चार्ज ला ला के न्यूक्लियस में रख रहे हैं और इसका न्यूक्लियस का साइज उतना बढ़ते जाएगा जितना हम चार्ज इसमें ला के रखते जाएँगे। तो इस चार्ज को लाने में इन्फिनिटी से कुछ वर्क डन करना पड़ रहा होगा और वही वर्क डन कूलम्बिक एनर्जी को डिफाइन करेगा। वही वर्क डन क्या होगा, कूलम्बिक एनर्जी। ये आप पढ़े भी होंगे कि आप ट्वेल्थ में पढ़े होंगे ये कि एक चार्ज को वर्क डन करना पड़ता है, this that, है ना। तो एक चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आए, हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पर पहले एक स्फेयर बनाते हैं, एक और एलिमेंट्री, एक छोटा सा स्फेयर बनाते हैं, और इस छोटा सा स्फेयर में, स्फेरिकल शेल में डी आर थिकनेस का है, जो कि एक कितना थिकनेस है इसका, डी आर। यहाँ पर एक चार्ज ला के रखते हैं डी क्यू, और ये चार्ज कहाँ से लेके आए, इन्फिनिटी से। भाई यहाँ पर भी D Q, D Q, D Q बहुत सारा चार्ज होगा, तो हम एक डी क्यू चार्ज लेके आ रहे हैं और इस डी क्यू चार्ज को लाने में जो वर्क डन कर रहे हैं उसको हम मान रहे हैं डी डब्ल्यू। यही वर्क जब हम निकालेंगे, क्योंकि हम एक चार्ज को तो लेके नहीं ना आए, ऐसे तो कितना करोड़ों चार्ज लेके आए होंगे और इसके अंदर भरे होंगे तब जाके ये न्यूक्लियस तैयार हुआ होगा। इमेजिन हो रहा है हम क्या बोल रहे हैं, हम ये कहना चाह रहे हैं कि भैया न्यूक्लियस कैसे तैयार होता होगा, ढेर सारा चार्ज को हम लोग पॉजिटिव चार्ज ही लेके चल रहे हैं, हालाँकि, अ, न्यूट्रॉन भी होता है उसके अंदर, बट अभी हम क्योंकि कूलम्बिक एनर्जी से हम पॉजिटिव चार्ज के लिए, इसलिए हम ऐसा कह रहे हैं कि पॉजिटिव चार्ज को ला ला के ला ला के ला ला के रखते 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 एक बड़ा न्यूक्लियस हम तैयार कर लिए। और ये वर्क डन हम कितना किए चार्जेस को लेके, लेके आने में, वही मेरा कूलम्बिक एनर्जी का वैल्यू देगा। तो अगर ये पूरा वर्क डन हम निकाल लिए तो किसी एक चार्ज, छोटा सा डीक्यू चार्ज का डीडब्ल्यू वर्क हम लोग निकाले, छोटा सा वर्क एक चार्ज को लाने में, अगर पूरा, पूरा न्यूक्लियस में चार्जेस को ला के रख रहे हैं, अच्छा इस चार्ज को कितना रेडियस कहां पर ला के रखे हैं, तो इस चार्ज को यहां पर ला के रखे हैं, ये डीक्यू पॉइंट पे, ये चार्ज डीक्यू को यहां रखे, मतलब कि आर, आर रेडियस पे। लेकिन न्यूक्लियस का तो आर रेडियस का नहीं बनाना है, न्यूक्लियस का तो रेडियस और बड़ा करना है, मतलब हम और अभी चार्जेस लाने वाले हैं। तो कितना रेडियस होगा न्यूक्लियस का वो किस बात पर डिपेंड करता है कि कितना चार्ज हम लेके आ रहे हैं। भाई जब चार्ज हम लाना ही बंद कर देंगे तो रेडियस और क्यों बढ़ाएंगे न्यूक्लियस का। तो हम ये मान के चलते हैं कि हम कैपिटल आर रेडियस तक इस न्यूक्लियस को ब-, बनाने वाले हैं, मतलब हम जीरो से स्टार्ट किए, जीरो से आर तक बनाए, अभी और आर रेडियस तक हम पहुंचने वाले हैं, ठीक है। तो वो पूरा आर रेडियस में कितना काम करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा ना, बार बार चार्ज ला ला के रखना पड़ेगा, तो वही वर्क हम निकालने वाले हैं, ठीक है। तो यहां पर हम क्या बोले आपको, पहले एक न्यूक्लियस हम लोग बनाते हैं, उसको आप लोग लिखना पड़ेगा ये। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि now we make, now we make a infinitesimal, infinitesimal मतलब कि एक बहुत छोटा सा sphere, sphere, spherical shell, spherical shell. ऐसे तो बहुत सारे स्फेरिकल शेल हम लोग बनाए, लेकिन हम लोग एक स्फेरिकल शेल का बात करें, ऑटोमेटिक वैसे ही सारा का बात हो जाएगा। Spherical shell of, of, uh, thickness, कितना थिकनेस है स्फेरिकल शेल का, D R, of thickness D R, and place a charge D Q. एक चार्ज डी क्यू यहाँ पर इसके अराउंड प्लेस कर देते हैं। और ये डी क्यू चार्ज कितना दूरी पे है, आर दूरी पे है। तो इसको वर्क डन कितना करना पड़ा होगा इस चार्ज को लाने में, ये वाला चार्ज को इन्फिनिटी से, तो इन्फिनिटी से वर्क डन, इन्फिनिटी से लाने में वर्क डन कितना करना पड़ा होगा, we into D Q. और ये फॉर्मूला होता है ना, V is equals to W by Q, V is equals to potential is equals to work done by charge moved, potential is equals to work done by charge moved, वही लिखे हम यहाँ पर। देख, work done, small work done is equals to potential into small charge, ठीक है। और ये पोटेंशियल, ये वाला चार्ज का इस पॉइंट पे पोटेंशियल कितना होगा, पोटेंशियल का फॉर्मूला पता है कि नहीं, पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है के क्यू बाई आर. तो ये वाला जो चार्ज है ये डी क्यू है, यहाँ पर देखना पोटेंशियल हम लिखेंगे नेक्स्ट स्टेप इधर, इधर आगे लिखने जा रहा है, बताएँगे नोट्स में सारा ये दिया हुआ है। ये वी को हम क्या लिख सकते हैं, के का मतलब क्या होता है, one by four pi epsilon naught, ये के का वैल्यू, अ, कूलम्स कांस्टेंट का। और ये जो चार्ज हम लेके आ रहे हैं वो कितना है, डी क्यू। और ये चार्ज जो है इसका पोटेंशियल कितना लिखे हम, के, एक मिनट, पोटेंशियल लिख रहे हैं, अ, के क्यू, चार्ज किस चार्ज को लेके आ रहे हैं, क्यू चार्ज को, तो क्यू लिख दिया चार्ज, ठीक है, कितना चार्ज लिख दिया, क्यू। एक मिनट, थोड़ा यहाँ पर ना हमको लगता है चार्ज जो हम लेके आए वो डी क्यू चार्ज लेके आए, बहुत बढ़िया। अच्छा, ये चार्ज जो था वो डी क्यू चार्ज था, हम्म, ठीक है। पोटेंशियल जब डिफाइन करेंगे इस चार्ज का, ये वाले चार्ज का जब पोटेंशियल डिफाइन करेंगे तो पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, के क्यू बाई आर. तो क्यू चार्ज अभी तक भर चुका है तो हम इसको ऐसे लिख लेते हैं पोटेंशियल को, यहाँ पर हम लिख के दिखाते हैं potential one by four pi epsilon naught Q by R, यही फॉर्मूला होगा ना भाई। देखिए ये जो के है इसकी जगह one by four pi epsilon naught डाल दिए, क्यू को क्यू रहने दिए और ये रेडियस को रेडियस रहने दिए। तो यहाँ से फिर इसको हम क्या लिखेंगे, one by four pi epsilon naught Q by R into D Q, कोई दिक्कत नहीं। अब ये क्यू का वैल्यू कितना होगा, ये वाला चार्ज, उसका वैल्यू हम लोग सब, ये चार्ज कौन सा चार्ज है, ये चार्ज नहीं समझ में आया भाई। ये डी क्यू चार्ज तो हम मेहनत से लेके आए बाहर से, ये कौन सा चार्ज है, ये पूरा चार्ज इसमें पहले से कितना समाया हुआ था, वो पहले से इसमें क्यू चार्ज समाया हुआ होगा ना, हम एक्स्ट्रा चार्ज डी क्यू लेके आए ना बाद में। हम्म, समझ में आया क्या बोले हम, फिर देखो, देखो, समझ, समझ, देखो इस आर दूरी में कितना चार्ज भरा हुआ था पहले से ही, क्यू, हम नया चार्ज डी क्यू लेके आए, उस डी क्यू चार्ज को लाने में डी डब्ल्यू वर्क करना पड़ा, और डी डब्ल्यू वर्क को कैसे डिफाइन करेंगे, पोटेंशियल इंटू जो चार्ज को लेके आए उसको, तो कितना चार्ज को लेके आए डी क्यू, और पहले से ही इसमें स्फेयर में इसमें पोटेंशियल कितना था, ये वाला जो स्फेयर है इसमें पोटेंशियल पहले से कितना था, के क्यू बाई आर.
ये समझ में आया कि नहीं आया? और यहाँ पर ये डी क्यू तो यहाँ पर डी क्यू ठीक है। हालाँकि ये स्फेयर का पोटेंशियल बट ये बहुत छोटा होता है, न्यूक्लियस बहुत छोटा होता है, इसलिए उसको हम लोग एक पॉइंट चार्ज मान करके और उसका potential K Q by R लिख सकते हैं। हमको पता है ये जो पोटेंशियल है ये स्फेयर का नहीं होता है, स्फेयर का पोटेंशियल अलग अलग तरीके से निकालते हैं हम लोग, बट इसको पॉइंट चार्ज मान के और हम लोग V is equals to K Q by R लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखना ध्यान से यहाँ पर ये क्यू निकालने का अब सोचना पड़ेगा हमको क्यू के बारे। अच्छा ये डी क्यू कैसे निकलेगा वो सब सब बताएँगे हम। इसको एक काम करते हैं, इक्वेशन नंबर हम मान लेते हैं वन। कुछ नहीं करना है, अब यहाँ पर क्या करना है कि देख भाई ये वर्क डन किस बात पर डिपेंड कर रहा है, हम कितना वर्क करेंगे, मतलब चार्जेस को लाने में कितना वर्क करेंगे, ये किस बात पर डिपेंड कर रहा है। ये इस बात पर डिपेंड कर रहा है कि इस, इस जो न्यूक्लियस का रेडियस कितना बड़ा होगा, न्यूक्लियस का रेडियस जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा चार्ज को हम ला ला के ला ला के ला ला के रखते जाएँगे। रेडियस छोटा होगा तो कम चार्ज को लाना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं ये जो वर्क डन है ये रेडियस के टर्म्स में इसका इंटीग्रेशन होना चाहिए इस वर्क डन का, क्योंकि ये चार्ज हम कितना लेके आ रहे हैं इन्फिनिटी से वो किस पर डिपेंड कर रहा है, वो किस पे डिपेंड कर रहा है, रेडियस कितना है, न्यूक्लियस का साइज कितना है। तो इस, इस वाले को पूरे को हम चेंज करेंगे कैपिटल आर में, कैपिटल आर में या फिर मतलब स्मॉल are, small are ले रहे हैं रेडियस। स्मॉल are यहाँ पर वेरिएबल है क्योंकि अभी हम चाहें तो इसका साइज को और बढ़ा सकते हैं। कैपिटल आर वो उसका फाइनल रेडियस है जहाँ तक हमको पहुँचना है। जीरो से स्टार्ट किए थे हम और अभी स्मॉल are तक पहुँचे हैं, अब और आर के रेडियस तक जाएँगे। तो हम चाह रहे हैं ना कि ये जो क्यू डी क्यू है इसको कहीं रेडियस के टर्म में चेंज कर ले, क्योंकि रेडियस पे डिपेंड करता है कि कितना चार्ज उस न्यूक्लियस में हम लाके इन्फिनिटी से न्यूक्लियस में लाके स्टोर करने वाले हैं। भाई समझ में आ रहा है कि नहीं, फील आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हम चाहे तो उसको दो मिनट में इसे पार करके और कुछ और लॉजिक से बता सकते हैं, बट ये सबसे बेस्ट लॉजिक है, इससे समझिए इसको, ठीक। तो हम यहाँ पर ये डी डब्ल्यू अभी किसी एक चार्ज को लाने में, हमको तो पूरा वर्क निकालना है, डब्ल्यू कंप्लीट वर्क, तो इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। लेकिन पहले इसको हम चाहते हैं कि रेडियस ऑफ the nucleus के टर्म में चेंज कर ले। क्यू चेंज करना है हम बता दिए वो भी। तो यहाँ पहले हम ये क्यू का बात करेंगे, स्मॉल क्यू। तो चार्ज का फॉर्मूला क्या लिखेंगे हम लोग, ये, ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है भाई तू, डेंसिटी is equals to होता है charge by volume, charge per unit volume. तो चार्ज अगर निकालेंगे तो क्या लिखेंगे उसको, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो हमको यहाँ पर ये स्मॉल क्यू चार्ज चाहिए, तो स्मॉल क्यू चार्ज को क्या लिखेंगे, डेंसिटी। डेंसिटी न्यूक्लियस का कितना मान लेते हैं, rho, rho is the density of the nucleus. और इस पूरे न्यूक्लियस का जहाँ पर ये क्यू चार्ज है उस पूरे न्यूक्लियस का वॉल्यूम कितना होगा, ये आर के टर्म में होगा, कितना लिखेंगे, four by three pi R cube, क्योंकि nucleus is nothing but a sphere. भाई ये क्यू कैसे आया, क्लियर है ना भाई? ये स्मॉल क्यू चार्ज जो है, ये वाला क्यू, ये आर रेडियस में ही है ना, अभी अभी आर रेडियस में है, तो इसका हम लोग चार्ज को ऐसे लिख सकते हैं ना इस फॉर्मूला से, क्लियर है कि नहीं? ये जनरल फॉर्मूला बताएँ इसी कैसे आया, क्लियर है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब ये डी क्यू कैसे निकलेगा, तो डी क्यू निकालने के लिए हम छोटा सा लॉजिक आपको बता रहे हैं। देखिए फिर से हम लोग यही वाले फॉर्मूला पे जाएँगे, डी क्यू बहुत आसान है निकालना, यहाँ पर हम यहीं पर बता देते हैं साइड में। आइए देखिए डी क्यू, डी क्यू को हम ऐसे लिख सकते हैं, देखना भाई ध्यान से, D Q is equals to rho D V. अब ये कंफ्यूज नहीं होना भाई, यहाँ पर ये वी का मतलब पोटेंशियल चल रहा है, ऑब्वियसली पोटेंशियल को डीवी लिख नहीं सकते हैं। वी यहाँ पर ये डीवी का मतलब क्या है, वॉल्यूम। देख भाई ये वाला फॉर्मूला भी हम बताए थे ना, charge is equals to density into volume. तो अगर हमको डी क्यू चार्ज निकालना है तो उसका डेंसिटी तो न्यूक्लियस का रो ही रहेगा, क्योंकि density of the nucleus is uniform. हम ये एज्यूम भी करके चल रहे हैं कि जो न्यूक्लियस है उसमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हर जगह सेम है, ऐसा नहीं कि कहीं पर ज़्यादा चार्ज भर गया कहीं कम है, हम बराबर अमाउंट से पूरे न्यूक्लियस में चार्ज बांटे हैं।
तो अगर हमको डीक्यू चार्ज का निकालना है कि डीक्यू चार्ज कितना वॉल्यूम में है तो डीक्यू चार्ज डीवी वॉल्यूम में होगा। डीवी का मतलब है स्मॉल वॉल्यूम और डेंसिटी कितना होगा न्यूक्लियस का? रो बहुत बढ़िया। अब ये रो का वैल्यू अब ये देख डीक्यू का वैल्यू कितना आ गया? रो इंटू डीवी अब तेरे को पता है कि ये जो रो है डेंसिटी डेंसिटी को रो ही रहने देते हैं, अभी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं। डीवी का मतलब volume of the nucleus volume का फॉर्मूला क्या होता है? यहीं पर बता देते हैं। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? एरिया इंटू यहाँ पर एक बार कहीं पर लिखना चाहिए शायद हमको ये, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा, यहाँ लिख देते हैं। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? एरिया इंटू लेंथ या फिर एरिया इंटू थिकनेस है ना? एरिया इंटू थिकनेस हम लोग यहाँ पर जो यूज़ करेंगे वो एरिया इंटू थिकनेस यूज़ करेंगे। एरिया इंटू थिकनेस ठीक? तो यहाँ पर ये जो वॉल्यूम होगा न्यूक्लियस का, ये वाला कौन सा वाला का? ये छोटे वाले स्फीयर का, क्योंकि छोटे वाले स्फीयर में ही चार्ज क्या है? डीक्यू भाई ये छोटे वाले स्फीयर में ही चार्ज क्या है? डीक्यू ये छोटे वाला जो स्फीयर बनाए थे अलग से, उसी का ना थिकनेस डीआर है, उसी में ना ये डीक्यू को प्लेस किए हैं, ठीक है? तो यहाँ पर ये जो डीवी मतलब वॉल्यूम लिखेंगे, वो इस छोटे वाले ही स्फीयर का लिखेंगे। तो छोटे वाले स्फीयर का, जो कि एक हॉलो स्फीयर है हॉलो स्फीयर या फिर हॉलो शेल उसका अगर वॉल्यूम लिखना है तो क्या लिखेंगे उसका वॉल्यूम का फॉर्मूला? वही एरिया इंटू थिकनेस। तो ये छोटे वाले स्फीयर का एरिया कितना होगा? फोर पाई आर स्क्वायर. अब ऐसा कैसे हुआ? क्योंकि ये देख भाई, इसका थिकनेस बहुत छोटा है, तो अगर ये रेडियस are है तो इसको भी हम क्या मान सकते हैं? आर, क्योंकि इसका थिकनेस बहुत कम है। तो ये अगर आर है तो इसको भी हम क्या मानेंगे? आर. क्लियर है ना? ठीक। तो इसका लिखे ये हम क्या लिख दिए? फोर पाई आर स्क्वायर क्या लिखे हैं उसका एरिया, किसका? ये वाले स्फीयर का। ये सवाल नहीं आना चाहिए कि सर आर तो यहीं तक है, सर आर तो यहीं तक है, तो आप आगे कैसे बता रहे? क्योंकि उसका थिकनेस बहुत कम है, तो इसको भी हम यहाँ से लेके यहाँ तक को भी हम आर बोल सकते हैं। सारा बात हम बता रहे हैं, अगर कोई बात नहीं समझ में आए तो वीडियो को तू पीछे जाके और रिमाइंड करके देख ले भाई, एकदम हर एक पॉइंट हम यहाँ पर बता रहे हैं, कुछ भी मिस नहीं कर रहे हैं। इस तरफ हम क्या कर रहे हैं, इस तरफ हम जो लॉजिक्स जो कैलकुलेशंस लगा रहे हैं उसको डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। मेन इक्वेशन हम लोग का इस तरफ चल रहा है। अच्छा आगे देखना भाई, अब यहाँ पर देखो भाई, यहाँ पर ये हम वॉल्यूम निकाल रहे थे, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला बताएं एरिया इंटू थिकनेस। दिख रहा है कि इधर नहीं दिख रहा है? दिख रहा है कि नहीं? बहुत खूबसूरती से दिख रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये एरिया लिखे हैं, थिकनेस, थिकनेस कितना है इसका? डी आर, तो थिकनेस लिख लिए डी आर, ठीक है। ये एरिया और थिकनेस डी आर, बहुत बढ़िया। ये आ गया डी क्यू का वैल्यू, कोई टेंशन नहीं, बहुत आसान, कोई टेंशन का बात बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। ये जो पोटेंशियल और ये वाला बात बताएं इसको बस हम मिटा रहे हैं, ये तो क्लियर होगा ना, इसको तो लिखने का जरूरत नहीं है, साइड में चाहे तो लिख लेना भाई, इसको सबको याद रहता है, ठीक है। आगे अब हम लोग यहाँ पर क्या निकाले थे, डी डब्ल्यू। तो डी डब्ल्यू इक्वल्स टू यहाँ से कितना आ जाएगा, ये सारा वैल्यू सब्सटीट्यूट करके एक one by four pi epsilon naught, और ये क्यू का वैल्यू हम लोग क्या निकाले हैं, ये रहा क्यू का वैल्यू। एक काम करते हैं कि हालांकि ठीक है ना, है ना, ये भी ठीक है। क्यू का वैल्यू कितना निकाले, rho four by three pi r cube. तो और ये रेडियस को आर ही रहने देते हैं, ठीक है, four by three pi r cube. तो ये फोर लिख लेते हैं यहाँ पर, है ना, ये वाला आर रेडियस यहाँ पर है फोर बाई थ्री, और यहाँ कितना है pi r cube into density. Clear है ना? क्या किया हम यहाँ पर, देख भाई, ये जो स्मॉल क्यू है बस उसका वैल्यू डाले हैं फोर हम्म, कितना लिखे? फोर पाई क्यूब और यहाँ पर थ्री और रो, इसका वैल्यू बस डालें ये स्मॉल क्यू का, और ये वाला आर ऐसे ही रहने दिया। फिर ये जो डी क्यू हम निकाले हैं, डी क्यू ये रहा निकाले हैं, कितना निकाले हैं D Q, rho four pi R square D R, rho four pi R square D R, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ से डी डब्ल्यू इक्वल्स टू कितना हो गया, one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught, four four ज़ा sixteen, sixteen by three, sixteen by three R से आर क्यूब कैंसिल, और कुछ कटेगा नहीं, पाई इंटू पाई कितना हो जाएगा, pi square, pi into pi, pi square, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पर एक आर से ये कटा तो एक आर आर स्क्वायर बच गया, तो R square into R square क्या होगा, आर की power four, R square into R square क्या होगा, आर की पावर फोर, और रो इंटू रो क्या होगा, रो स्क्वायर, और यहाँ पर क्या बचा है, डी आर। और भी बाकी टर्म्स देख लेते हैं, फोर फोर सिक्सटीन हो गया, पाई से पाई मल्टीप्लाई हो गया, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर गलती हो जाएगा, ठीक है। तो ये आया डी डब्ल्यू का वैल्यू। अब ये डी डब्ल्यू का वैल्यू हम निकालें किसी एक चार्ज के लिए, और देख भाई ये जो इंटीग्रेशन था ये किसमें चेंज हो गया, ये तेरे को दिख रहा होगा रेडियस के चम में चेंज हो गया है ना, ये डी आर का मतलब है स्मॉल थिकनेस और ये आर का मतलब है रेडियस। अब हम पूरे न्यूक्लियस के लिए, पूरे न्यूक्लियस के लिए वर्क डन निकाल सकते हैं, और उसी वर्क डन को हम कूलम्बिक एनर्जी बोल देंगे, क्योंकि work is nothing but energy, work energy theorem से, मतलब वर्क एनर्जी थ्योरम से नहीं, मतलब हम, अ, वर्क को एनर्जी के बराबर लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे अभी हम समझाएँगे सारा बात, ऊपर से कुछ भी नहीं बताएँगे, ठीक है, सारा बात अभी हम समझाएँगे, है ना, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। तो आगे देखना भाई बढ़िया तरीके से एकदम, ठीक है। ये तो तू लिख लिया होगा ना, इसलिए मिटा दिए, बिना पूछे मिटा दिए सर, हाँ ठीक है। तब हम लोग क्या करेंगे, बोथ साइड इंटीग्रेशन है ना, ये वन बाई फोर पाई को ऐसे ही बाहर ही अंदर है, तो यहाँ से हम आगे कर रहे हैं D W is equals to पूरा का निकाल रहे हैं जीरो से लेकर डब्ल्यू तक वर्क डन, और यहाँ पर कितना है one by four pi epsilon naught sixteen by three, sixteen by three pi square बाहर में है, तो पाई स्क्वायर बाहर में, और यहाँ पर रो, रो का मतलब डेंसिटी ऑफ द न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस का डेंसिटी भी तो कांस्टेंट है ना, अभी बताया था यूनिफॉर्म डेंसिटी है, आर की power four D R, R की power four into D R, इस तरफ भी क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन, ठीक है। वीडियो में सब क्लियर आ रहा है ना? हाँ सर बहुत बढ़िया आ रहा है सर। अच्छा इस न्यूक्लियस का रेडियस कहाँ से कहाँ हम वेरी कर रहे हैं, जीरो से लेके आर तक, तो इसका हम रेडियस ले लेंगे जीरो से लेके आर तक, तो यहाँ पर हो जाएगा one by four pi epsilon naught sixteen by three pi square rho square, और ये आर का पावर फोर का इंटीग्रेशन are का पावर फाइव अपॉन फाइव, ठीक है। कैसे हुआ भैया समझ में आया ना, आर का पावर फोर का आर का power five by five, upper limit ये पुट कर दिया, लोअर लिमिट जीरो, ये आएगा, ठीक है। तो ये आया मेरा डी डब्ल्यू, ये work done complete, complete work done आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब कुछ नहीं, बस यहाँ पर ये डेंसिटी ये सब सब्सटीट्यूट करना है, ठीक है, और आगे बढ़ना है। आइए देखते हैं आगे, आगे कैसे कर, क्या करना है भाई, देखिए <clears throat> यहाँ तक तो क्लियर होगा ना, ठीक है। वीडियो में सब एकदम बढ़िया एकदम चमकते हुए आ रहा है, बहुत बढ़िया आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। तो हम लोग आगे मिटा के और इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। कहीं पर डाउट होगा तो गाइस आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हाँ ओके सर, पूछ लेंगे सर, ठीक है। आइए आगे देखिए, आगे यहाँ से ये वर्क डन आया। अब हमको किस कहाँ तक का बात करना है गाइस? अब तो हमको ये पूरा रेडियस आर के लिए चेक करना था ना, यहाँ तक का भी आया। हमको ये पूरा रेडियस चाहिए, मतलब कि पूरा कंप्लीट रेडियस आर. अगर मान लेते हैं हम न्यूक्लियस यहाँ तक बनाए तो ये पूरा कंप्लीट रेडियस के लिए चाहिए, इसलिए पूरा कंप्लीट रेडियस हम निकाल लिए। अब ये जो डेंसिटी है, ये वाला डेंसिटी, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? ऐसे डेंसिटी होता है ना मास बाय वॉल्यूम, वैसे ही चार्ज बाय वॉल्यूम होता है डेंसिटी, ठीक है। तो अगर यहाँ से चार्ज क्यू के लिए निकालेंगे, क्यू का मतलब क्या है? क्यू का मतलब हम लिख देते हैं टोटल चार्ज, पूरा charge, total charge on the nucleus, total charge, charge on R. भाई देख, पहले स्मॉल क्यू में, पहले जब हम लोग स्मॉल क्यू चार्ज लिए थे तो उसमें रेडियस स्मॉल आर लिए थे, तो अगर पूरा क्यू चार्ज बात करेंगे तो कैपिटल आर होगा भाई, पूरा टोटल चार्ज, तो टोटल चार्ज क्यू। अच्छा, यहाँ पर डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना लिखेंगे अब न्यूक्लियस का? ये जो क्यू चार्ज है, क्यू का मतलब है टोटल चार्ज, तो टोटल चार्ज तो पूरा कैपिटल आर रेडियस में होगा भाई, जो टोटल चार्ज होगा वो तो पूरा कैपिटल आर रेडियस में होगा। हम्म, तो उसको क्या लिखेंगे? Four by three pi R cube. कहीं पर डाउट है तो पूछ सकता है भाई, है बहुत ईजी है, पीछे रिमाइंड करके तू देख सकता है, ठीक है। भाई ये टोटल चार्ज जब निकाल रहे हैं तो पूरा रेडियस होगा ना भाई, स्मॉल क्यू निकालेंगे तो स्मॉल are, क्योंकि स्मॉल are तक कंस्ट्रक्ट किए थे, टोटल जब कंस्ट्रक्ट कर लेंगे तो उसमें capital Q, total charge on the nucleus, ठीक है। What is capital Q? Total charge on the nucleus, लिख सकता है चाहे तो तू, total charge on the nucleus capital Q. अब यहाँ पर तेरे को दिख रहा है डेंसिटी, यहाँ पर डेंसिटी वाला टर्म के जगह पे, ये वाला टर्म के जगह पे हम लोग सब्स्टिट्यूशन करना चाहते हैं, तो एक मिनट, आ, एक काम करते हैं कि इसको हम लोग एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, यहीं से करते हैं। आइए, W is equals to one by four pi epsilon naught sixteen by three pi square, और ये डेंसिटी का यहाँ से अगर हम लोग रो निकालेंगे तो रो को हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ से ये थ्री ऊपर चल जाएगा, तो three Q by four pi R cube, three Q by four pi R cube. तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग ये डेंसिटी की जगह three Q by four pi R का क्यूब का होल स्क्वायर, और यहाँ आर की पावर फाइव बाई फाइव। कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं सर, नो दिक्कत। तो यहाँ से डब्ल्यू कितना आ जाएगा, one by four pi epsilon naught sixteen by three pi square, three का square nine Q square upon four का स्क्वायर कितना होगा, सिक्सटीन पाई स्क्वायर are की पावर, are का स्क्वायर कितना होगा सिक्स, ठीक है, और यहाँ आर की पावर फाइव बाई फाइव, ठीक है। हम्म, क्लियर है एकदम, कहीं पर डाउट नहीं। अब देख भाई, ये पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर करना था, सोलह से सोलह कट गया, ठीक है। उसके बाद फिर, उसके बाद फिर, उसके बाद फिर थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, कहाँ है तू मेरी लाइफ लाइन? वाह सर, आर क्यू आर का पावर सिक्स से आर का पावर फाइव कैंसिल। तो यहाँ से डब्लू क्या आ जाएगा? डब्लू आ जाएगा one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught. यहाँ पर एक थ्री बचा, क्यू स्क्वायर, और यहाँ पर देख नीचे में एक आर बचा है, आर, और यहाँ पर एक पाँच भी बचा है, ठीक है। तो ये रिजल्ट आया one by four pi epsilon naught three by five Q square by R. और तो कोई टर्म नहीं बचा, नहीं सर, सब मर गया, ठीक है। तो ये वर्क डन आया, ठीक है। अब इसी वर्क डन को हम लोग एनर्जी के बराबर कर देंगे। तो उम्मीद करते हैं तेरे को यहाँ तक पूरा बात, सारा बात समझ में आया होगा, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, कोई दिक्कत नहीं हुआ सर, बहुत ही मज़ा आया। ओके, तो हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और इसको मिटाते हैं खचखचा के एकदम, ठीक है। और अभी हम लोग आते हैं मेन मुद्दे पे जो हम लोग को पहुंचना था यहाँ पर। ये मिटा दे डायग्राम से ही सारा बात हम आपको क्लियर कर दिए एकदम। हाँ सर, एकदम क्लियर हो गया सर। कूलम्बिक एनर्जी टर्म का थ्योरी और ये सब तो समझा ही दिए थे पहले ही। तो आपको यहाँ तक इसका डेरिवेशन करना है, उसके बाद छोटा सा एक और चीज़ करना है ना। अब अब तेरे को ये भी फील दिला देंगे हम कि ये कूलम्बिक एनर्जी टर्म को हम लोग बोल रहे हैं कि ये बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन को कमता है, कम करता है बाइंडिंग एनर्जी पर, कैसे करता है आइए वो भी समझेंगे हम लोग, है ना। तो अब हम लोग यहाँ से ये वर्क निकाले हम लोग, है ना। तो हम लोग यहाँ से क्या बोल सकते हैं एक और बात, तेरे को डेरिवेशन तो साफ साफ दिख रहा है ना भाई, ये तो कैलकुलेशन हम समझाएं साइड में, जो जो चीज़ सब्सटीट्यूशन की है उसको यहाँ पर साइड में हम समझाएं, बाकी ऐसे चला है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं <clears throat> since, since एक मेरे पास एक नियम होता है ना कि the work done, physics का एक नियम है यहाँ पर, the work done, the work done is equal to energy is equals to, यहाँ पर हम लिखते हैं energy, the energy is equal to negative of work done by conservative force. पढ़ा होगा ना ये, जो कूलम्बिक एनर्जी होता है या फिर कोई भी एनर्जी, वो negative of work done by conservative force के बराबर होता है, ठीक है। Negative of work done by conservative force के बराबर होता है। ये पढ़ा होगा ना, या सर पढ़े हैं सर, पोटेंशियल एनर्जी है ना, जो negative of work done by conservative force के बराबर होता है। ये भी एक एनर्जी है, कूलम्बिक एनर्जी जो है उसको negative of work done by conservative force के बराबर हम लोग लिख सकते हैं। और यहीं से मेरा क्या मिल जाएगा हमको, कूलम्बिक एनर्जी। क्लियर है ना, ये पढ़ा होगा भाई पहले कॉन्सेप्ट, ये हम लोग इलेवंथ में भी यूज़ करते हैं। तो हम लोग जो वर्क डन निकाले हैं उसमें माइनस लगाना पड़ेगा, कितना आएगा one by four pi epsilon naught three Q square by five R, ये आएगा, ठीक है। अब ये आया तेरा कूलम्बिक एनर्जी टर्म। अब इस कूलम्बिक एनर्जी टर्म को थोड़ा और मॉडिफाई करेंगे। आर का मतलब यहाँ रेडियस ऑफ the nucleus है, क्यू का मतलब यहाँ पर चार्ज है, तो चार्ज कितना होता है न्यूक्लियस पे? जेड ई बोलेगा सर जेड ई कैसे होगा? देख भाई जेड का मतलब है क्या? मास नंबर मास या फिर तू ऐसा कह सकता है कि कितना न्यूक्लियॉन है उसके अंदर। जेड का मतलब मास नंबर है ना तो हाँ मास नंबर जेड जेड का मतलब मास नंबर ऐसे देख जेड का मतलब है चार्ज ऑन the nucleus. अगर हम लोग यहाँ पर जेड का वैल्यू मान ले लिखते हैं तीन तो मतलब तीन प्रोटॉन होगा। मान ले जेड को हम लोग लिखते हैं, मान ले जेड को हम लोग लिखते हैं सत्रह तो उससे भी मालूम चल जाएगा। तो ये जेड से हम लोग को मालूम चलता है जेड और ये ई का मतलब क्या है? चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन। तो इनसे हमको मालूम चल जाएगा कि चार्ज कितना है न्यूक्लियस पे। क्लियर है ना? जेड ई लिखने का भाई ये तो बचपन में बताया गया कि चार्ज जब भी निकालना है तो नंबर लिख दे तो नंबर कितना है? जेड और चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन को ई तो उसको लिखेंगे तो चार्ज मालूम चल जाएगा न्यूक्लियस का। Q is equals to N E वही वाला फॉर्मूला है। Q is equals to N E number into E Q is equals to N E ठीक। तो यहाँ पर हम लोग डाल देंगे Q is equals to N E और आर के पास प्लेस पे हम लोग क्या डालेंगे? Are not a की पावर वन बाई थ्री ये भी पता होगा आर का वैल्यू होता है are not a की पावर वन बाई थ्री इसको सब्सटीट्यूट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। हम्म, रात का बहुत देर हो गया है। इसको काटते हैं आइए हम लोग जल्दी जल्दी ठीक है? और फाइनल एक्सप्रेशन की तरफ़ पहुँचते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत मजा आ रहा होगा अगर आप यहीं तक वीडियो में रुके हैं यहाँ तक तो आप कमेंट करके जरूर जाइए। चलिए हम लोग जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये आपको क्लियर होगा यहाँ तक। अब देखिए यहाँ से हम लोग कूलम्बिक एनर्जी टर्म को क्या लिख सकते हैं? E Coulombic is equals to E Coulombic is equals to minus one minus आने का रीजन क्लियर है ना, क्योंकि भाई हम लोग यहाँ पर कॉन्सेप्ट यूज़ किए छोटा सा कि जो जो मतलब देख भाई है तो ये पोटेंशियल एनर्जी ही। भाई ये जो हम निकाले ये और कुछ नहीं तो पोटेंशियल एनर्जी ही था ना। ये जो हम निकाले ये और कुछ नहीं तो पोटेंशियल इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी था, और कुछ नहीं तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी था। और electrostatic potential energy negative of work done by conservative force के बराबर है, क्योंकि ये पोटेंशियल एनर्जी है। तो यहाँ पर देख भाई हम चाहे तो लिख सकते हैं ये जो एनर्जी है किस एनर्जी का हम बात कर रहे हैं? पोटेंशियल एनर्जी का। किस बात का, किसका बात कर रहे हैं? पोटेंशियल एनर्जी का। और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी को negative of work done by conservative force के बराबर हम लिख सकते हैं, ठीक है। वही किए हैं यहाँ पर, टेंशन माइनस कैसे आया, क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पर ये माइनस लगेगा, अच्छा उसके बाद minus one by four pi epsilon naught, ये थ्री क्यू का वैल्यू हम क्या डालेंगे, जेड ई का होल स्क्वायर अपॉन यहाँ पर हो जाएगा फाइव are की वैल्यू, are का वैल्यू होगा are not a की पावर वन बाई थ्री। कोई दिक्कत नहीं? नहीं सर कोई दिक्कत नहीं है, ओके। अब यहाँ से तेरे को दिख रहा होगा जो जो टर्म कांस्टेंट है minus one by four pi epsilon naught three Z square E की power square upon five R naught A की पावर वन बाई थ्री। अब यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ कांस्टेंट है उन सबको हम लोग कांस्टेंट ए थ्री ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पर तीसरा टर्म चल रहा है तो ए थ्री मान लेंगे, इसको माइनस रहने दे भाई यहाँ पर। अब यहाँ पर देख भाई जेड को थोड़ा हम पीछे कर देते हैं क्योंकि Z is not a constant, Z तो एक वेरिएबल है, बाकी सारा टर्म यहाँ पर क्या है कांस्टेंट। तो ये सारा टर्म को हम मान लेंगे कांस्टेंट, माइनस को नहीं लेना है, माइनस को रहने देना ताकि ये बता पाए कि जो बाइंडिंग एनर्जी है उसको डिक्रीज करेगा कूलम्बिक एनर्जी टर्म, इसीलिए इसी। और यहाँ पर ये सारे को हम कांस्टेंट ले लेते हैं ए थ्री और यहाँ जेड स्क्वायर बाई ए की पावर वन बाई थ्री। तो ये आएगा तेरा कूलम्बिक एनर्जी टर्म।
एकदम फील आया होगा कूलम्बिक एनर्जी टर्म का, एक एक पॉइंट, एक एक लाइन, कैसे क्या आया, सारा चीज हम समझा दिए, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट एनर्जी टर्म की तरफ चलते हैं। ये तो कूलम्बिक एनर्जी टर्म हुआ, मतलब ये समझ में आया कि जो हम लोग का एक्सप्रेशन चल रहा है बाइंडिंग एनर्जी का, उसमें जो वॉल्यूम एनर्जी टर्म है वो पहले आया, उसके बाद उसमें से हम लोग को मजबूरी में माइनस करना पड़ा कौन सा एनर्जी टर्म को, सरफेस एनर्जी टर्म को, क्योंकि सरफेस एरिया बढ़ने से जो, अ, स्टेब-, स्टेबिलिटी है न्यूक्लियस का वो घट रहा था। अब तीसरा हम लोग को मालूम चला कि जो कूलम्बिक एनर्जी टर्म है वो भी घटा रहा है। अभी तक यहाँ तक हम लोग पहुंचे। नेक्स्ट और दो एनर्जी टर्म्स बचा, एकदम जल्दी जल्दी उसको भी करते हैं, आसिमेट्री एनर्जी टर्म और पेयरिंग एनर्जी टर्म। आइए जल्दी करते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप ये लिख लिए होंगे और इसका आपको जबरदस्त एकदम फील आया होगा। कहीं पर कोई डाउट है या कुछ भी है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के और पूछ सकते हैं, कमेंट करके बोल सकते हैं कि सर कहाँ आपको दिक्कत है, किधर आपको कहाँ कष्ट हुआ। नेगेटिव साइन यहाँ क्या इंडिकेट कर रहा है कि Coulombic energy term, Coulombic energy term binding energy per nucleon को डिक्रीज करता है, ठीक है। आइए अब हम लोग नेक्स्ट टर्म की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट एनर्जी टर्म जो है वो आपका है आसिमेट्री एनर्जी टर्म। और ये आसिमेट्री क्यों लिखा हुआ? आसिमेट्री का मतलब क्या होता है? आसिमेट्री का मतलब होता है सिमेट्रिकल नहीं दिखना, सिमेट्री नहीं आना, उसी का मतलब होता है आसिमेट्रिकल। आसिमेट्री का मतलब क्या होता है कि सिमेट्री नहीं आना, सिमेट्री नहीं आना, ठीक है। कितना टर्म है? चौथा number, fourth, asymmetric, asymmetric energy term. Symmetry नहीं आएगा भैया, सिमेट्री न्यूक्लियस में कैसे नहीं आएगा उस बारे में हम लोग बात करेंगे। पहले मार्कर में थोड़ा इंक भर लें, उसके बाद हम लोग बात करेंगे, ठीक है, ओके। तो आइए गाइस हम लोग बात करते हैं आसिमेट्रिक एनर्जी टर्म मार्कर का इंक भरने के बाद। तो देखिए यहाँ पर ध्यान से, आसिमेट्रिक एनर्जी टर्म जो है ये क्या है, इसका मतलब अभी हम बताएंगे। इसको हम लोग ऐसे डिनोट कर रहे हैं ई ए से, आसिमेट्रिक एनर्जी टर्म। और भाई ये होता क्या है, क्यों होता है, कैसे होता है, करता क्या है ये, आइए देखते हैं। तो ये करता क्या है कि जो न्यूक्लियस का मेरा, न्यूक्लियस का मेरा ब, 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 स्टेबिलिटी है उसको घटाता है। क्यों घटाता है भाई, इसको एक एग्जांपल से हम लोग समझेंगे। पहले इसमें आसिमेट्री क्यों लिखा है उसको समझाएंगे। आपको पहले एक चीज़ बता दें हम कि अगर किसी न्यूक्लियस में, है ना, इन आ न्यूक्लियस, अगर किसी भी न्यूक्लियस में एन बराबर जेड होगा तो उसको हम लोग मानेंगे मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस। मतलब किसी भी न्यूक्लियस में number of neutrons, number of neutrons और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स का संख्या जब बराबर होता है मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस, तो उसको हम लोग मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस बोलते हैं, मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो जाए, मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस बोलते हैं, लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि एन का वैल्यू बड़ा हो जाए और जेड कम हो जाए तो इसका स्टेबिलिटी थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है, स्टेबिलिटी डिक्रीजेस, स्टेबिलिटी डिक्रीजेस, मतलब मोस्ट स्टेबल ये नहीं होगा, ठीक ठाक होगा। अब ऐसा भी नहीं देखे एन का मतलब न्यूट्रॉन्स बढ़ने से, भाई देखो एक बात समझ, न्यूट्रॉन्स किसी भी न्यूक्लियस में हमेशा बढ़ता है, ज़्यादा रहेगा वही अच्छा बात है। कैसे? क्योंकि तेरे को पता है कि हर न्यूक्लियस का साइज जब बढ़ता है तो उसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ता है, तो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में रिपल्शन बढ़ेगा, और उस प्रोटॉन प्रोटॉन का रिपल्शन को कम करने के लिए बीच में कौन खड़ा रहेगा? न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन क्या करेगा? प्रोटॉन प्रोटॉन को रिपल्शन को रोकेगा। तो भले ही यहाँ पर न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन का संख्या ज्यादा होने से फायदा क्या हुआ है? The increased the increased number the increased number of neutrons neutrons increases increases the stability of nucleus, stability of nucleus. अगर तेरा ये न्यूट्रॉन्स का नंबर बढ़ेगा तो जो स्टेबिलिटी है न्यूक्लियस का वो भी बढ़ जाएगा। मतलब न्यूक्लियस का नंबर बढ़ने से न्यूक्लियस ये सॉरी न्यूट्रॉन्स का नंबर बढ़ने से न्यूक्लियस का स्टेबिलिटी बढ़ेगा, क्योंकि न्यूट्रॉन क्या करेगा? प्रोटॉन प्रोटॉन को रिपेल होने से बचाएगा। तो इसलिए अगर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स ज्यादा रहेगा, प्रोटॉन कम रहेगा, तो फायदा का बात होगा, ठीक है। लेकिन सर यहां तो आप लिख रहे हैं कि स्टेबिलिटी कम हो जाएगा, कारण क्या है उसका? अच्छा यहां पर तो मोस्ट स्टेबल होगा, बराबर रहने से बड़ा अच्छा रहेगा। कारण क्या है उसका कि हम लोग मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस किसको मानते हैं? जिसमें दोनों बराबर होता है। अब इसमें थोड़ा स्टेबिलिटी कम इसलिए होता है क्योंकि वो जो सिमेट्री कंडीशन है कि न्यूट्रॉन प्रोटॉन, जितना न्यूट्रॉन उतना प्रोटॉन, जो सिमेट्री कंडीशन था वो गड़बड़ा गया। किसी का भी, किसी भी एक का, चाहे तो प्रोटॉन चाहे तो न्यूट्रॉन का ज्यादा होने से सिमेट्री कंडीशन जो था वो सेटिस्फाई होना बंद हो गया है ना। तो यहां पर देखो, इस यही मतलब होता है आसिमेट्री का। तो आसिमेट्री कंडीशन का मतलब क्या होता है, यहां पर लिखते हैं हम आसिमेट्री कंडीशन का मतलब। आसिमेट्री का मतलब <clears throat> आसिमेट्री का मतलब the decrease in stability, the decrease in stability of nucleus, of nucleus due to, due to the number of neutrons and protons. Number of neutron और प्रोटॉन की वजह से जो अनस्टेबिलिटी में डिक्रीज आता है न्यूक्लियस का, उसको बोलते हैं आसिमेट्री। अब आसिमेट्री क्यों कह रहे हैं इसको? क्योंकि यहाँ पर एन क्या हो गया है, बड़ा हो गया है जेड से, है ना। यहाँ पर हम लिख देते हैं symmetry condition failed, symmetry condition not satisfied. Symmetry condition not satisfied का मतलब यह है कि एन जेड से बड़ा हो गया, भले ही न्यूक्लियस स्टेबल हो गया। देख भाई, देख भाई, न्यूट्रॉन्स को यहाँ पर बढ़ना क्यों पड़ा, ये न्यूट्रॉन्स का नंबर को बढ़ना क्यों पड़ा, ताकि न्यूक्लियस क्या हो जाए, स्टेबल हो जाए। Neutrons increases to reduce to reduce proton proton repulsion. Neutron increase क्यों कर रहा है? ताकि प्रोटॉन प्रोटॉन रिपल्शन को रोक पाए, प्रोटॉन प्रोटॉन रिपल्शन को रोक पाए, इसीलिए न्यूट्रॉन का संख्या बढ़ रहा है। लेकिन जो सिमेट्री कंडीशन था कि न्यूट्रॉन और ये देख देख नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन बराबर रहेगा तो न्यूक्लियस मोस्ट स्टेबल होगा, वो कंडीशन तो फेल हो गया ना, तो उसी को बोलते हैं असिमेट्रिक है। अच्छा, अच्छा ये किस पे आता है? ये जनरली हैवी न्यूक्लियस पे आता है, हैवी न्यूक्लियाई, क्योंकि हैवी न्यूक्लियाई में ही तेरा जो मास नंबर है वो ज़्यादा होता है। मास नंबर मतलब उस पर number of neutrons heavy nuclei में ज़्यादा होता है, तो इसलिए वो न्यूक्लियस भले ही उसमें न्यूट्रॉन्स ज़्यादा होने से थोड़ा स्टेबल वाला काम होता है उसमें, बट जो सिमेट्री कंडीशन था दोनों बराबर मोस्ट स्टेबल बहुत स्टेबल, वो वाला चीज़ इसमें नहीं हो पाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये आसिमेट्री टर्म समझ में आएगा। आसिमेट्री वहाँ पर लिखने का लॉजिक ही यही है कि सिमेट्रिसिटी वाला जो चीज़ था, मतलब जो बराबर वाला संख्या था, वो गड़बड़ा गया और इसको ये मतलब अनस्टेबिलिटी आ ही गया आखिर उसमें। न्यूट्रॉन्स बढ़ रहा है तो उससे प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में रिपल्शन तो कम हो रहा है, बट फिर भी आसिमेट्री आ रहा है। और ऑब्वियसली ये वाला जो टर्म होगा ये भी बाइंडिंग एनर्जी को घटाने का ही काम करेगा। समझ में आया होगा, है ना, हम पूरा कोशिश किए इसको समझाने का, बात वही है इसमें भी कुल मिलाकर के कि डिक्रीज होगा स्टेबिलिटी। आइए अब इसको थोड़ा सा हम लोग लॉजिक से देखते हैं। लॉजिक मतलब इसका फॉर्मूला, फिर कुछ नहीं करना है, पांचों एनर्जी टर्म को मिलाना है और कंक्लूड करना है। ओके सर, आइए हम लोग पांचों एनर्जी टर्म को क्लब करके समझते हैं, ठीक है। देखिए ये जो आ, ये आपका जो असिमेट्रिक एनर्जी टर्म है, असिमेट्रिक एनर्जी टर्म, इसको समझने के लिए हम लोग एक एग्जांपल लेंगे, ठीक है। एग्जांपल क्या ले रहे हैं हम लोग कि यहाँ पर जैसे मान ले भाई कि कुछ एनर्जी लेवल्स है, ठीक है, कुछ एनर्जी लेवल्स है, मान लेते हैं यहाँ पर इतना एनर्जी लेवल है, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार, सारे बच्चे बीमार। तो यहाँ पर एक हम लोग न्यूट्रॉन लेते हैं और ये एक और न्यूट्रॉन, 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 और यहाँ पर और दो न्यूट्रॉन ले लेते हैं और यहाँ पर कुछ प्रोटॉन्स भी ले लेते हैं, ठीक है। ये है तेरा neutron, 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 this is proton, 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 ठीक। अब यहाँ पर इसको हम लोग स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन बोलेंगे। सर ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन क्यों होगा? क्योंकि देख सकता है तू जितना यहाँ पर न्यूट्रॉन है उतना ही यहाँ पर प्रोटॉन भी है, इसलिए स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन। और यहाँ पर हम लोग ले रहे हैं unstable configuration, unstable configuration. Unstable configuration कैसे भाई? अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में क्या होगा? यहाँ पर ये एक लकीर, दो लकीर, तीन लकीर, चार लकीर, पांच लकीर, छह लकीर। अनस्टेबल कंडीशन, अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, इसमें क्या होगा अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में? आइए देखते हैं। ई ओ अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पर देखना भाई जो न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का संख्या यहाँ पर क्या है, बराबर है। अब हम एक ऐसा कॉन्फ़िगरेशन ले रहे हैं जिसमें जिसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का संख्या बराबर ना हो, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का संख्या बराबर ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम क्या करते हैं कि कुछ न्यूट्रॉन्स को कन्वर्ट कर दे, कुछ प्रोटॉन्स को कन्वर्ट कर देते हैं न्यूट्रॉन में। अब प्रोटॉन को न्यूट्रॉन में क्यों कन्वर्ट करेंगे?
प्रोटॉन को न्यूट्रॉन में कन्वर्ट करने का मेरे पीछे मकसद यही है कि आपका इसका स्टेबिलिटी बढ़ जाए। तो ये जो प्रोटॉन्स है उसको न्यूट्रॉन में, कुछ प्रोटॉन को न्यूट्रॉन में कन्वर्ट कर देते हैं, क्योंकि न्यूट्रॉन हेवी न्यूक्लियस में, हेवी न्यूक्लियस में जो न्यूट्रॉन होता है उसका संख्या ज़्यादा होना अच्छी बात है ना। प्रोटॉन ज़्यादा हो ऐसा कहीं पर मिलता नहीं, जनरली किसी भी न्यूक्लियस में ये चीज़ नहीं पाया जाता है कि प्रोटॉन का संख्या ज़्यादा हो गया हो। कहाँ कोई ऐसा न्यूक्लियस है नहीं है जिसमें प्रोटॉन का संख्या ज़्यादा न्यूट्रॉन कम है, नॉट पॉसिबल। तो यहाँ पर ये न्यूट्रॉन उसे, यहाँ पर भी न्यूट्रॉन, ठीक। किसी का भी देख ले भाई, न्यूट्रॉन का नंबर ही ज़्यादा होता है किसी में भी, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो प्रोटॉन था यहाँ पर लिख देते हैं, प्रोटॉन को हम किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, न्यूट्रॉन में। एग्जाम्पल लिए, we are converting proton to neutron, और हम लोग कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, स्टेबल से अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन की तरफ। क्यों ये सब कर रहे हैं अभी बताएंगे, डेरिवेशन करने के लिए, ताकि जो असिमेट्रिक एनर्जी टर्म है उसका फॉर्मूला ड्राइव कर सके और ये बता सकें कि ये कहीं ना कहीं बाइंडिंग एनर्जी को कम कर रहा है। सही बात है ना, असिमेट्रिक एनर्जी टर्म जितना बढ़ेगा बाइंडिंग एनर्जी उतना कम होगा, क्योंकि असिमेट्रिक एनर्जी टर्म बढ़ने का मतलब ये है कि ज़्यादा न्यूट्रॉन्स प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब न्यूट्रॉन्स का नंबर बढ़ रहा है, और न्यूट्रॉन्स का नंबर बढ़ने का मतलब है कि वो, अ, अनस्टेबिलिटी की तरफ ही जा रहा है, एक्सपेरिमेंटली ऐसा पाया गया है, ठीक। तो यहाँ पर देखना भाई ध्यान से कि ये प्रोटॉन्स एक ब-, बच गया, प्रोटॉन प्रोटॉन का पेयर बच गया, ठीक है। और कितना लोग यहाँ कन्वर्ट हुआ, यहाँ पर कितना दो जो था वो कन्वर्ट हो गया, दो प्रोटॉन जो था वो न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो गया, दो और कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ तेरे को दिख रहा होगा कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है, और ये वाला कितना है, ये वाला मात्र दो है, ठीक है। हम लोग एक काम करते हैं कि इसका थोड़ा नंबर और ले लेते हैं, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स यहाँ पर दस ले लेते हैं कम से कम। आइए एक और एनर्जी लेवल ले लेते हैं हम लोग, हम्म, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझने के लिए एक और ले लेते हैं, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन प्रोटॉन, ठीक है। यहाँ पर भी ले लेते हैं न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन प्रोटॉन, ठीक है, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन प्रोटॉन। अब तेरे को दिख रहा होगा यहाँ पर कि आ, कितना जो तेरा, देख, देख भाई यहाँ पर कितना न्यूट्रॉन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। अब कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, अब दस हो गया। मतलब यहाँ पर कितना जो न्यूट्रॉन्स था वो प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ है। तो देखिए ये प्रोटॉन्स जो था ये वाला और ये वाला, ये लोग न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो गया। तो अगर हम लोग निकालेंगे यहाँ पर अब डिफरेंस, मतलब अगर हम लोग डिफरेंस देखेंगे, डिफरेंस ये दोनों का कितना होगा, डिफरेंस मतलब समझ रहा है कि नहीं, डिफरेंस मतलब हम लोग देख भाई जब हम लोग गए स्टेबल से स्टेबल टू अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन की तरफ गए तो हम लोग को डिफरेंस क्या दिख रहा है हम्म, कि जो तेरा न्यूट्रॉन्स है, न्यूट्रॉन्स हम लोग यहाँ पर कितना डिफरेंस है, एन माइनस जेड। अगर हम न्यूट्रॉन को घटाएंगे प्रोटॉन से तो न्यूट्रॉन का संख्या कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस। और प्रोटॉन का कितना है, प्रोटॉन का कितना है, प्रोटॉन का है यहाँ पर चार, प्रोटॉन का है यहाँ पर चार, चार संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पर चार संख्या है। अच्छा यहाँ पर कितना जो न्यूट्रॉन है वो प्रोटॉन, प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ है, तो चार कन्वर्ट हुआ है, हम्म, चार न्यूट्रॉन्स यहाँ पर प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ है। तो यहाँ पर एक बार हम लिख देते हैं number of protons converted to neutrons कितना हुआ है? चार। चार जो है वो नंबर ऑफ़ न्यूट्रॉन है जो कि प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ है। अब ते तू भाई ध्यान से देखना कि इन दोनों के बीच का अगर एनर्जी गैप हम ई ले लें तो यहाँ भी एनर्जी गैप कितना होगा? ई ई का मतलब है इन दोनों शेल्स के बीच का एनर्जी। शेल है, न्यूक्लियस के अंदर भी शेल होता है ना, तो उन्हीं शेल्स को हम यहाँ पर बना के दिखाएँ। लेकिन तू देखना अभी ध्यान से कि जब ये लोग यहाँ पर, जब ये प्रोटॉन्स यहाँ चला गया, ये वाला प्रोटॉन कहाँ चला गया? ये प्रोटॉन यहाँ पर था, अब ये प्रोटॉन किस तरफ़ चला गया? ये प्रोटॉन जो यहाँ पर था वो इस तरफ़ चला गया है। तो यहाँ से इस तरफ़ जाने में मतलब इसका जो एनर्जी है उसका वैल्यू बढ़ गया है, ठीक है। बात करेंगे कैसे बढ़ा है, कितना बढ़ा है। तो यहाँ से एन माइनस जेड कितना आएगा? छः आएगा। तो एन माइनस जेड का वैल्यू आ रहा है छः, मतलब कि छः का डिफरेंस बेसिकली हम लोग को यहाँ पर मिल रहा है। गाइज एक चीज़ पे यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग इसको चेंज करेंगे, है ना, ये सब सब ठीक है, थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर इसको चेंज करेंगे, ये वाले को हम हटा ले रहे हैं, ठीक है। ये जो लेयर बनाए थे इसको हटा, सर बहुत गड़बड़ करते हैं सर आप, अरे यार क्या ही कर ले, ये वाला लेयर को हम हटा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ हो गया कि देखिए जैसे यहाँ पर ये जो न्यूट्रॉन था यहाँ पर है, ये न्यूट्रॉन यहाँ पर है, और ये प्रोटॉन जो था वो किसमें कन्वर्ट हुआ? न्यूट्रॉन में। तो यहाँ पर एक और तो अपने ही आ पाएगा ना, कैसे अपने आप आए? देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और ये दो, तो यहाँ पर दो न्यूट्रॉन और कन्वर्ट हुआ है ना, तो यहाँ पर एक और लेवल में न्यूट्रॉन्स आएगा ना, ये छूट गया था बनाना, ठीक है। तभी हमको लगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, गड़बड़ है ना। तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ मतलब एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर कितना है? एटॉमिक नंबर मतलब क्या होता है? नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना बचा है? दो, तो यहाँ पर कितना आएगा? आठ। तो ए माइनस जेड का वैल्यू आठ आएगा। और यहाँ पर हम चार लोग को कन्वर्ट किए, क्लियर है ना भाई एकदम? क्या हम फिर से बता देते हैं। यहाँ पर देखो न्यूट्रॉन कितना है? छः, और यहाँ पर प्रोटॉन कितना है? छः। तो ये जो छः प्रोटॉन था, छः प्रोटॉन में से चार प्रोटॉन जो है वो किसमें कन्वर्ट हो गया? न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो गया। न्यूट्रॉन में कन्वर्ट होकर यहाँ पर पहुँच गया, ठीक है। अब हम कुछ यहाँ पर छोड़ दिए थे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। तो यहाँ पर हम तेरे से पूछ रहे हैं कि अब जब स्टेबल से अनस्टेबल, मतलब यहाँ से इस तरफ गया, अनस्टेबल कैसे है? क्लियर है ना? आसिमेट्रिक कंडीशन इसमें क्यों है? क्योंकि यहाँ पर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का संख्या बराबर नहीं है, उसको आसिमेट्रिक कंडीशन का कंडीशन बोलते हैं। तो हम यहाँ से अगर एन माइनस जेड करेंगे, मतलब न्यूट्रॉन्स का संख्या को प्रोटॉन से घटाएंगे, तो न्यूट्रॉन का संख्या फाइन अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में कितना है? दस। तो दस में से घटाएंगे अगर हम दो, मतलब प्रोटॉन का संख्या, तो यहाँ से आ जाएगा आठ। तो ये आठ में अब कन्वर्ट हो चुका है ये लोग, ठीक है। अभी हम डेरिवेशन की तरफ जा रहे हैं, ये वाला जो आसिमेट्रिक एनर्जी था हम उसको निकालेंगे कैसे वो, और कितना लोग कन्वर्ट हुआ है? चार लोग कन्वर्ट हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, और बहुत बढ़िया। अब अगर आसिमेट्रिक एनर्जी टर्म का वैल्यू निकालना है तो उसके लिए हम लोग को निकालना पड़ता है number of protons converted to neutron, है ना, number of proton converted to neutron, है ना, कन्वर्टेड, कन्वर्टेड लोड लोग कितना है into energy level, energy level कित किस एनर्जी लेवल पे, तो, तो तेरे को दिख रहा होगा यहाँ पर कि ये वाला जो प्रोटॉन था, यहाँ पर ये जो नीचे वाला प्रोटॉन है, ये नीचे वाला प्रोटॉन का एनर्जी लेवल कितना है? ये प्रोटॉन यहाँ पर था, अब ये प्रोटॉन्स कहाँ पहुँच गया है? कहीं यहाँ पर, तो कितना एनर्जी लेवल हो गया है? टू ई। पहले इनका एनर्जी लेवल कितना था? पहले इनका ये वाला जो प्रोटॉन्स था, पहले इनका एनर्जी लेवल कितना था? पहले ये कहीं ई एनर्जी लेवल में डिसाइड करता था। अब ई जब ऊपर चला गया, यहाँ से यहाँ पर से ये यहाँ चला गया, यहाँ नहीं ऊपर और यहाँ पर, ये प्रोटॉन जो था वो यहाँ से कहीं इस जगह में चला गया, यही वाला है ना, ये वाला। तो इसका एनर्जी अब बढ़ के कितना हो गया है, टू ई। और ये वाला जो प्रोटॉन था, ये वाला, ये कहाँ चला गया है, इस वाले एनर्जी लेवल में, इस वाले में। तो इसका भी एनर्जी लेवल बढ़ के कितना हो गया, देख ये देख, ये वाला जो प्रोटॉन था ये यहाँ चला गया, तो उसका भी एनर्जी लेवल कितना हो गया बढ़ के, टू ई, दिख रहा होगा साफ साफ, ठीक है। कहाँ से मेजर कर रहे हैं एनर्जी लेवल, इसका मेजर कर रहे हैं, तो इसका इस लाइन से मेजर करेंगे तो इस लाइन से ये वाले प्रोटॉन्स का टू ई, और ये वाला प्रोटॉन जो कहाँ पहुँच गया है, यहाँ पर, तो इसका अगर हम लोग एनर्जी लेवल देखेंगे ये वाला, तो कितना होगा, टू ई। तो इन दोनों का एनर्जी लेवल, मतलब जो चार प्रोटॉन, जो चार न्यूट्रॉन में, चार प्रोटॉन चार न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हुआ है, दोनों का एनर्जी लेवल बढ़ के कितना हो गया है, टू ई। तो जो बढ़ा हुआ एनर्जी लेवल है उसको यहाँ पर लिखते हैं। और कन्वर्ट कितना लोग हुआ है, चार लोग हुआ है, बहुत बढ़िया। कितना लोग कन्वर्ट हुआ है, चार लोग हुआ है। ये आता है तेरा बाय। अब इसी को थोड़ा हम लोग घुमा फिरा के लिखेंगे और आ जाएगा डेरिवेशन, डेरिवेशन हो जाएगा, ठीक है। तो हम ये वाला मिटा रहे फिगर, फिगर एकदम क्लियर होगा, फिगर में कहीं डाउट नहीं, फिगर बनाना था, ठीक है, समझाने के लिए था फिगर। चाहे तो तू बना भी सकता, नहीं बना सकता, ऐसा कोई दिक्कत वाला बात नहीं। हम चाहते ना तो ये डायरेक्ट भी लिख देते, बस थोड़ा हम लॉजिक दे रहे हैं इसके पीछे का। लॉजिक सिंपल था, कौन बस समझ गया असिमेट्रिक एनर्जी टर्म, बाकी हम लॉजिक दे रहे हैं कि असिमेट्रिक एनर्जी टर्म कब आता है, जब अनस्टेबल से अनस्टेबल कॉन्फिग्रेशन की तरफ जाते हैं, जब न्यूट्रॉन ज़्यादा और प्रोटॉन कम। हालांकि इसका अपोजिट ट्रू नहीं होगा, प्रोटॉन्स कभी भी किसी भी न्यूक्लियस में ज़्यादा नहीं होता है। तो यहाँ पर देख भाई, अब ये चार को हम कैसे लिख सकते हैं, ये वाला चार को यहाँ देखना, एन माइनस, ये जो लेके आए हैं n minus z by two is equals to four, इसको ऐसे लिख सकते हैं, किसको लिखे हम ऐसे, ये वाले को, तो ये फोर की जगह पे ये लिख देंगे। अच्छा, अब नेक्स्ट देखना, असिमेट्रिक एनर्जी टर्म को हम आगे देख कैसे लिख रहे हैं, ये फोर के प्लेस पे लिख देंगे n minus z by two, ठीक है, ये लिख दिए फोर के प्लेस पे। और ये जो टू ई था, क्या टू ई को हम फोर ई बाई टू लिख सकते हैं? भाई ये जो टू ई था इसको क्या किए, ऊपर में दो से मल्टीप्लाई किए, नीचे में दो से डिवाइड कर दिए। अब यहाँ पर ये जो फोर है इसके प्लेस पे हम लिख देंगे n minus z by two, ये टू लिख रहे हैं भाई, ठीक है, ओके सर। और यहाँ पर ये जो फोर है, फोर की जगह लिख देंगे n minus z by two, ये वाला फोर की जगह पे n minus z by two, और यहाँ पर ई बाई टू, कोई दिक्कत नहीं, नहीं सर। तो यहाँ से हो जाएगा एन माइनस जेड का whole square upon two two ज़ा कितना हो जाएगा फोर, और यहाँ पर ये फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा एट ई। क्लियर है? तो ये आया बाइंडिंग, ये क्या, ये, ये ई ए, ई ए का मतलब क्या होता है भाई, वही मतलब, वही मतलब यहाँ माइनस लगा के चलना है, सब जगह पे यहाँ पर माइनस लगा के चलना है। माइनस क्यों लगा के चलना है, क्योंकि ये जो असिमेट्रिक एनर्जी टर्म है ये डिक्रीज करता है बाइंडिंग एनर्जी को, तो इसलिए माइनस ही लगा के पूरा एक्सप्रेशन में चलना है। क्यों माइनस करता है, क्योंकि यहाँ पर अनस्टेबिलिटी की तरफ वो जा रहा है, अनस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है, इसका मतलब कि जो बाइंडिंग एनर्जी है उसका वैल्यू को कम कर रहा है, यही मतलब हुआ उसका, इसलिए माइनस लेके चलना है, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखना कि ये जो ई है, ये ई का मतलब क्या है, एनर्जी लेवल, एनर्जी गैप बोल सकता है या एनर्जी लेवल, है ना, भाई ये जो हम बनाए थे ना ऐसे करके डायग्राम, उसी में ना ये ई था, ठीक है। अब होता क्या है कि जब ई, ई जो होता है ना ई, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ए के, मतलब मास नंबर के। अगर किसी भी न्यूक्लियस का मास नंबर बढ़ेगा तो ई का वैल्यू क्या होगा, कमेगा। क्यों कमेगा? क्योंकि मास नंबर बढ़ने का मतलब है कि ज़्यादा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का संख्या बढ़ रहा है, ज़्यादा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का संख्या बढ़ रहा है तो ये वाला जो एनर्जी लेवल तेरे को दिख रहा है, इसके बीच में जो स्पेसिंग है वो कम होगा। कारण क्या है कि ज़्यादा मास नंबर होगा अगर किसी न्यूक्लियस का तो भीड़ भाड़ ज़्यादा है, तो एनर्जी लेवल का जो गैप होगा वो कम होगा, क्योंकि ज़्यादा लोग को एडजस्ट करना है। तो इसलिए ई जो होता है वो ए के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर इस ई के जगह पे हम लोग लिख सकते हैं, <coughs> इस ये जो ई तरह को दिख रहा है, इसके प्लेस पे हम लोग रिप्लेस करके इसको ई के जगह पे लिख सकते हैं वन बाई ए। समझ में आया? ई के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, वन बाई ए लिखेंगे, ठीक है। बाकी इधर वाला हम सारा मिटा रहे हैं, इधर वाला सारा क्लियर होगा तेरे को? हाँ सर क्लियर है सर, क्लियर है सर। तो ई के प्लेस पे हम लोग यहाँ पर रिप्लेस करके लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर तेरे को जो दिख रहा है इसके प्लेस पर रिप्लेसमेंट करेंगे। आइए इस तरफ करते हैं रिप्लेसमेंट, ठीक है, यहाँ पर करते हैं। देखिए यहाँ पर जो ई है उसके प्लेस पे वन बाई ए से रिप्लेस करेंगे, तो E A is equals to कितना हो गया, माइनस एन माइनस जेड है ना, जेड की होल स्क्वायर। अच्छा ये एन को हम क्या, एन का मतलब होता है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स को हम क्या लिख सकते हैं, ए माइनस जेड। ए में से जेड को घटाएंगे तो न्यूट्रॉन्स का नंबर आ जाएगा, क्योंकि ए और जेड को ही जोड़ के तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आता है, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स आता है। तो ये ए एन, एन के जगह पे ए माइनस ए, ये एन के जगह पे ए माइनस जेड लिख सकते हैं। और यहाँ पर ई बाई एट, ई के प्लेस पे हम लिखेंगे, रिप्लेसमेंट करेंगे ई के प्लेस पे, ठीक है। समझ में आ रहा है भाई, यहाँ तक एकदम फील आ रहा है, ठीक है। एक बज गया राइट गाइस, एक बज गया, एक बज गया, एक बज गया, एक बज गया, अरे एक बज गया, एक बज गया, एक बज गया। तो यहाँ से E A is equals to minus minus N के जगह पे क्या लिखेंगे, A minus Z minus Z का whole square E upon eight. क्या किए गाइज, कुछ नहीं यार, इस एन के प्लेस पे ए माइनस जेड, ठीक। तो यहाँ से हो जाएगा E A is equals to minus A minus two Z का स्क्वायर एट इंटू ई। ई को हम किससे रिप्लेस करेंगे, वन बाई ए से रिप्लेस करेंगे। ई को किससे रिप्लेस करेंगे, वन बाई ए से। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, minus A minus two Z square whole square one by eight A. E को रिप्लेस कर दिए हम वन बाई ये वन बाई ए से रिप्लेस कर दिए, ई के प्लेस पे वन बाई ए, क्योंकि तेरे को पता है कि जो ई है, जो ई है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसके, इसलिए वन बाई ए से रिप्लेस कर दिए। कोई डाउट नहीं होगा भाई, यहाँ तक एकदम चमक रहा होगा पूरा बढ़िया तरीके से। हाँ सर बढ़िया तरीके से सर एकदम चमक रहा है।
ज़बरदस्त टाइप से, ठीक है। अब हम कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पर जो कांस्टेंट है बस उसको इससे रिप्लेस कर देंगे। तो जो जो टर्म यहाँ पर कांस्टेंट दिख रहा है उसको यहाँ पर हम इंट्रोड्यूस कर देंगे। तेरे को दिख रहा होगा यहाँ पर ये एट, ठीक है, और तो कोई कांस्टेंट है नहीं, तो हम ई ए इज इक्वल्स टू क्या लिखेंगे यहाँ पर, माइनस ए, कौन सा टर्म चल रहा है, फोर्थ टर्म, तो फोर्थ टर्म लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, ए माइनस टू जेड का, ए माइनस टू जेड का होल स्क्वायर, ठीक है, अपॉन ए। तो यहाँ पर हम कुछ नहीं किया भाई, ये जो तेरा दिख रहा है वन बाई एट उसको रिप्लेस कर दिए ए फोर से, वन बाई एट को किससे रिप्लेस कर दिया, ए फोर से, बाकी टर्म ऐसे ही क्लियर है। माइनस वहाँ पर क्यों आया, माइनस साइन यही बता रहा है कि ये वाला जो होता है ये असिमेट्रिक एनर्जी टर्म वो डिक्रीज करता है बाइंडिंग एनर्जी को, तो लिख सकता है ये तू। तो ये पूरा समझ में आएगा। नेक्स्ट टर्म की तरफ हम लोग चलते हैं, पांचवा और आखिरी टर्म पेयरिंग एनर्जी टर्म, बहुत आसान है। आइए बात करते हैं पेयरिंग एनर्जी टर्म के बारे में। पेयरिंग एनर्जी टर्म जो होता है वो भी बाइंडिंग एनर्जी ऑफ न्यूक्लियस को डिक्रीज करता है। पेयरिंग एनर्जी टर्म किस बारे में है कि तेरे को पता है कि जो न्यूक्लियस होता है वो तब बनता है जब एक न्यूट्रॉन और प्रोटॉन मिलता है, या फिर एक प्रोटॉन और प्रोटॉन मिलता है। एक प्रोटॉन और प्रोटॉन मिलता है, एक न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन आपस में पेयरिंग करता है, पेयरिंग कर करके न्यूक्लियस बनता है। अब होता क्या है कि किसी किसी न्यूक्लियस में, हम बताते जा रहे हैं, ठीक है, किसी किसी न्यूक्लियस में जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होता है, न्यूट्रॉन्स का संख्या वो इवन होता है। हो सकता है ना बहुत सारा ऐसा न्यूक्लियस है जिसमें जो न्यूट्रॉन्स का संख्या है वो इवन है, कभी-कभी न्यूट्रॉन्स का संख्या ऑड होता है, ठीक है। तो हम बताते हैं यहाँ पर नेक्स्ट टर्म है fifth term, pairing, pairing energy term, pairing energy term, ठीक है। ये क्या बताता है भाई पेयरिंग एनर्जी टर्म, इसको हम लोग ऐसे डिनोट करते हैं ये डेल से, ये साइन है इसका पेयरिंग एनर्जी टर्म का। ये पेयरिंग एनर्जी टर्म क्या बताता है कि जो न्यूक्लियस में जो इवन, जो न्यूक्लियस में even number of, even number of proton होता है and even number of neutron होता है, वो न्यूक्लियस जो होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है। जिस न्यूक्लियस में इवन नंबर ऑफ प्रोटॉन और इवन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है, इस न्यूक्लियस को हम लोग बोलेंगे highly stable. Highly stable experimentally पाया गया। ये सारा बात कैसा पाया गया, एक्सपेरिमेंटली। ये जो भी हम लोग डिस्कशन करेंगे वो सारा कैसे करेंगे, एक्सपेरिमेंटली। इसका कोई ऐसा कोई सबूत, इसका कोई प्रूफ नहीं है, ठीक है। जो भी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सारा एक्सपेरिमेंटली कर रहे हैं, एज सच इसका कोई सबूत नहीं है। तो अगर तेरा जो न्यूट्रॉन प्रोटॉन है हाईली स्टेबल कर रहा है, इसका मतलब कि जो ये न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में बॉन्ड होगा वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना होगा, है ना। तो यहाँ पर स्टेबल बोलने का मतलब है कि स्ट्रांगली बॉन्डेड। स्ट्रांगली बॉन्डेड क्योंकि तेरे को पता है ना कि प्रोटॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन मिलता है, कंबाइन करता है आपस में एक दूसरे से, न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं उसको कम, मिला करके, तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड हो रहा होगा। तो मतलब ये कहीं ना कहीं बाइंडिंग एनर्जी को बढ़ाएगा ना, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनने का मतलब है कि बाइंडिंग एनर्जी को सपोर्ट करना। स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनने का मतलब है बाइंडिंग एनर्जी को सपोर्ट करना।
तो ये अच्छा बात है, इवन अगर रहेगा तो अच्छी बात रहेगी। इसी को बुक में ई ई लिखा रहता है, तो इवन इवन रहेगा तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि इवन नंबर ऑफ प्रोटॉन आ जाए, इवन नंबर ऑफ प्रोटॉन आ जाए and odd number of neutron आ जाए, या फिर इसी को हम लोग दूसरे भाषा में बोले odd number of, odd number of proton, क्योंकि ऑड इवन होने का मतलब है कि आप कह रहे हैं ऑड नंबर भी है, एक, एक सपोर्ट में है तो एक अपोजिशन में। अरे ऑड कहने का मतलब है कि एक सपोर्ट, एक, एक सपोर्ट में नहीं है लेकिन एक जन सपोर्ट में है, इसलिए यहाँ पर पार्टिसिपेशन नेट मिला के जीरो होगा। हमको ऐसा लगता है, मतलब इसके बेसिस पे लग रहा है जैसा कि इवन इवन में तो क्या कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है, तो इवन है और एक ऑड है, इसका मतलब क्या है, एक इवन है और दूसरा ऑड है, इसका मतलब यही है कि, कि एक जन सपोर्ट, सपोर्ट में, एक जन अपोज में है, तो कुल मिला के डेल का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। तो <coughs> इसमें बाइंडिंग एनर्जी में कोई पार्टिसिपेशन नहीं मिलेगा। लेकिन इस वाले में क्या होगा, इस वाले में अनस्टेबिलिटी आएगा और बाइंडिंग एनर्जी इसमें वही डिक्रीज करेगा, और इसमें डेल को ऑब्वियसली आपको क्या करना पड़ेगा, सब्सट्रैक्ट। इसमें डेल को क्या करना पड़ेगा, सब्सट्रैक्ट। क्लियर है ये भाई, कोई डाउट नहीं इसमें, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चलते हैं कि इसका फॉर्मूला कैसे आता है। तो फॉर्मूला बहुत सिंपल है, एक्सपेरिमेंटली आया है इसका फॉर्मूला, है ना। इसका फॉर्मूला के पीछे कोई डेरिवेशन नहीं है, इसका फॉर्मूला के पीछे कोई डेरिवेशन नहीं है। क्लियर है एकदम, ठीक है। इसका फॉर्मूला के पीछे कोई डेरिवेशन नहीं है, इसका फॉर्मूला के पीछे कोई डेरिवेशन नहीं है। डायरेक्ट हम लोग इसको एक्सपेरिमेंटली करके और लिख सकते हैं, क्योंकि ये कह तो रहे हैं कि ये जो डेल है उसको एक्सपेरिमेंटली हम लोग, अ, मतलब कह रहे हैं कि कब वो सपोर्ट करेगा कब अपोज करेगा। एक्सपेरिमेंटली ही इवन ऑड वाला में ये चीज़ देखा गया है, कुछ कुछ न्यूक्लियस में ये पाया गया है एक्सपेरिमेंटली, इसीलिए हम लोग यहाँ पर सिंपल बोल सकते हैं कि जो डेल होता है वो प्रोपोर्शनल होता है ए की power minus three by four के, किसके, ए की power minus three by four के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब अगर मास नंबर बढ़ेगा माइनस थ्री बाई फोर दिख रहा होगा तेरे को। तो एक्सपेरिमेंटली बोल के ऐसा नहीं कि हम लोग बचने का कोशिश कर रहे हैं, ठीक है भाई, क्योंकि इसका कोई सबूत ही नहीं, प्रूफ ही नहीं दिया, कोई किताब में प्रूफ दिया नहीं है। अब प्रूफ देता भैया तो हम समझाते हैं। अब माइनस क्यों लगा रहे हैं, क्लियर होगा, प्लस भी हो सकता है, माइनस प्लस दोनों हो सकता है, ठीक है, जीरो भी हो सकता है कभी कभी, ये डिपेंड करता है कि कैसा पेयरिंग है, ठीक है, ये क्लियर है। तो ये पूरा डिस्कशन हुआ। अच्छा, ये डेल कहीं ना कहीं किस पे डिपेंड कर रहा है, मास नंबर पे डिपेंड कर रहा है। तो अब ये पूरा डिस्कशन हुआ ये पेयरिंग एनर्जी टर्म के बारे में। अब हम लोग क्या करते हैं कि क्लब करके फाइनल फॉर्मूला लिखते हैं, ठीक है। तो सेमी empirical formula जो फाइनल वाला है वो क्या होगा, सेमी empirical formula final वाला क्या होगा, ई इज इक्वल्स टू, मतलब तेरा binding energy is equals to, तेरे को पता है कि वॉल्यूम एनर्जी टर्म सपोर्ट में था, फिर उसके बाद हम लोग पढ़े थे सरफेस एनर्जी टर्म जो अपोजिशन कर रहा था, फिर उसके बाद हम लोग पढ़े थे, अ, ये कूलम्बिक एनर्जी टर्म, उसके बाद नेक्स्ट हम लोग पढ़े थे कूलम्बिक एनर्जी टर्म के बाद क्या था, कूलम्बिक एनर्जी टर्म हम लोग पढ़े थे, ठीक है।
उसके बाद फिर अभी जैसे कितना टर्म पढ़े थे? E V E S E C ठीक है, उसके बाद एक तरह एसिमेट्रिक एनर्जी टर्म उसके बाद एक था तेरा ये क्या बोलते हैं डेल तो डेल प्लस भी होता है और माइनस भी, दोनों चलेगा। तो ये सारा को क्लब करके हम लोग बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। और ये बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो हम लोग निकालें वो उस वाले ग्राफ से जो वैल्यूज दिया हुआ था उससे मैच कर रहा था। तो ये इस बात को प्रूफ भी करता है कि इस तरह semi empirical semi empirical formula है और जो liquid drop model का जो थ्योरी है वो सही है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जो भी सोच रहे हैं, जो भी डिस्कशन किए, वो liquid drop model को लेके ही कर रहे थे। यहाँ पर तेरा सेटिस्फैक्शन के लिए चाहे तो हम वैल्यूज लिख सकते हैं। इसका वैल्यू कितना होगा? ए वन ए, ठीक है, ये वाले का। और इसका कितना होगा? ए टू ए की पावर टू बाई थ्री। ये ई सी का कितना होगा? A three A three Z square upon A की पावर वन बाई थ्री, यही सब हम लोग निकाले थे। Minus A four A four A minus two Z square upon A, ठीक है, प्लस माइनस डेल। तो यही वैल्यूज हम लोग निकाले थे, ठीक है। जितना वैल्यूज हम ई वी का लिख दिए यहाँ पर, ई एस का लिख दिए, है ना, ई एस जो निकाले थे, ई सी का लिख दिए, ई ए का लिख दिए, ई ए तो अभी थोड़ा देर पहले, और डेल का तो खैर कोई वैल्यू होता नहीं, ये वाला चाहे तो तू लिख सकता है, ठीक है। तो ये पूरा हुआ बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन के बारे में। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, ठीक है। कोई पार्ट अगर आपको नहीं समझ में आया, कहीं भी मिसकंसेप्शन हुआ, तो आप बिल्कुल कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी गाइज हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट, है ना। और बाकी पेयरिंग एनर्जी टर्म भी एकदम चमक गया होगा, ठीक है। पेयरिंग एनर्जी टर्म सिंपल है भाई, पेयर बनाने के बाद कैसा पेयरिंग होता है उस बात पे वो डिपेंड करता है। अगर तेरा ऑड है एक तरह का पेयर और एक तरह का इवन है तो ऑब्वियसली दोनों मिलकर नलीफाई हो जाएगा, तो ईबी को कोई ना सपोर्ट ना अपोज, तो इसलिए इसमें प्लस माइनस होता है, क्योंकि कभी कभी ये पार्टिसिपेट करता है और एक केस में पार्टिसिपेट कर रहा है, दो केस में ये जब वहाँ पर या तो इवन रह रहा है या तो ऑड रह रहा है। अब ऑड इवन दोनों आ जा रहा है तो कैंसिल होकर इसका वैल्यू ही क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है, तो डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हैं इसलिए, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में गाइस, thank you. इसके बाद फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे शेल मॉडल ऑफ न्यूक्लियस। आप कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। Okay, bye bye bye.